हाँ जी, गुड इवनिंग। एग्ज़ाम पास में है और मेरा क्या टारगेट है, मैंने कहा था चार्ट्स एक ही जल्दी से दो घंटे में पूरा SFM रिवाइज किया जाए, करवा लिया जाए, सारे फॉर्मूले कवर हो जाए, ऐसा कुछ वीडियो चार्ट के साथ आ जाए तो मज़ा आ जाएगा। बच्चों की डिमांड में थी, वो अपलोड कर रहा हूँ और पूरा पूरा SFM कवर है मर्जर के अलावा, क्योंकि मर्जर में कुछ फॉर्मूले है ही नहीं। ठीक है, स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग बिना टाइम बर्बाद करे और स्टार्ट कर रहे हैं हम पोर्टफोलियो मैनेजमेंट से, क्योंकि सबसे ज़्यादा फॉर्मूले पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट को अगर मैं सीधी सीधी बात करूँ तो एक तो था part number one modern portfolio theory MPT Markowitz, और दूसरा है CAPM। तो सर मार्कोविट्ज एमपीटी के हिसाब से क्या था? तो एमपीटी के हिसाब से टारगेट ये था कि हमें दो ऐसे स्टॉक ढूंढना था जिसका आपस में रिलेशन कोरिलेशन नेगेटिव होना चाहिए। परफेक्ट नेगेटिव है तो बहुत अच्छी बात है। तो वही सब कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वही मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो पार्ट नंबर वन में हम जो कर रहे थे वो हम यही कर रहे थे, एमपीटी कौन लिखा था? मार्कोविट्ज। तो सर कोरिलेशन ढूँढने से पहले हमको क्या निकालना था? एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन। सबसे पहले बात किसकी हो रही थी? सिंगल स्टॉक। अगर सिंगल स्टॉक है तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकाला जाएगा? याद रखना डिपेंड करता है कि डेटा कौन सा दिया है। अगर पास्ट का डेटा दिया है, ईयर दिया है, तो डिवाइडेड बाय एन करोगे, और डेविएशन आपको मालूम है summation of x minus x bar square divided by n. अगर प्रोबेबिलिटी वाला कुछ दिया है सर तो क्या करेंगे? अगर उसको बोलते हैं एक्स एंटी डेटा, अगर प्रोबेबिलिटी दिया है तो कुछ नहीं, जो भी रिटर्न होगा एक्स उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देना, और यहाँ भी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन जो सिंपल फॉर्मूले उस पर मैं ज़्यादा मेहनत नहीं। सर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या है? जब भी कॉन्फ्लिक्ट आएगा कि किसी का एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा है, किसी का स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा है, तो पूछेगा कि यार नहीं यार दोनों में से कौन सा एक बता दो, तो फिर हम कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालते हैं, standard deviation divided by x bar. और हम ये कहते हैं कि जिसका सीवी कम है वो स्टॉक कम रिस्की है विथ रिस्पेक्ट टू रिटर्न, तो उस हिसाब से हम सेलेक्ट कर लें। क्योंकि हमारा टारगेट है कोरिलेशन निकालना, तो उसके बाद फिर हमने कहा कि यार अब जब कोरिलेशन निकालना तो उससे पहले हमको क्या निकालना सीखना पड़ेगा? कोवेरियंस। ओके, तो फिर हमने कोवेरियंस और कोरिलेशन निकालना सीखा।
कोवेरियंस कैसे निकालते हैं? तो फिर वही दो है, या तो एक्स पोस्ट डेटा दिया रहेगा तो या तो एक्स एंटी, और करना क्या होता है, x minus x bar y minus y bar divided by क्या करेंगे एन, और x minus x bar y और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। प्लीज ध्यान देना बच्चों से क्या गलतियाँ होती है, बच्चों से गलतियाँ होती है कि वो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई भी करते हैं ना, टेबल से बनाते तो डिवाइडेड बाय एन कर देते हैं। प्लीज वो मत करके आना एग्जाम। सर कोवेरियंस निकल गया, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद हम कोरिलेशन निकालते हैं। और कैसे निकालते हैं, कोवेरियंस एक्स वाई को डिवाइड कर देते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ। तो पहला टारगेट है कि कोरिलेशन निकाल लीजिए, निकल गया सर कोरिलेशन। इसके बाद काम क्या करेंगे, अब जैसे ही कोरिलेशन निकलेगा तो ढूंढो प्लस वन तो नहीं है, अगर प्लस वन है जिसको आप बोलते हैं परफेक्ट पॉजिटिव है, तो भाई रिस्क नहीं कट सकता, नहीं कट सकता। ये जो रिस्क होगा सिंपल वेटेड एवरेज होगा। हमारा टारगेट रिटर्न कभी नहीं रहा, हम कहते हैं रिटर्न पे ज्यादा फर्क ना पड़े पर रिस्क कम हो जाए। अगर परफेक्ट पॉजिटिव तो रिस्क कट ही नहीं सकता। सर अगर परफेक्ट नेगेटिव है तो रिस्क कट सकता और कट के जीरो भी हो सकता है, इसको बोलते हैं जीरो रिस्क पोर्टफोलियो। पर ये सिर्फ परफेक्ट नेगेटिव होने से काम नहीं चलेगा, उसमें प्रॉपर वेट भी देना पड़ेगा। और वेट का फॉर्मूला है दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड। पर यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालने का फॉर्मूला ये नहीं चलेगा, बड़ा वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। फॉर्मूला आपको पता है, standard deviation of A square weight of square A plus B square, ऐसा मैंने करवाया था, ठीक है सर। अगर कोरिलेशन ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव है, कुछ और है, तो रिस्क कट सकता है पर जीरो नहीं हो सकता। तो ऐसे पोर्टफोलियो को बोलेंगे मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो। और सर उसमें वेट निकालने का फॉर्मूला, बस ये थोड़ा सा मुश्किल वाला फॉर्मूला है, दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन। बस यहाँ डेविएशन की जगह क्या लेना पड़ेगा, variance minus covariance A B divided by फिर माइनस टू कोवेरियंस ए। ठीक है सर, ये वेट निकालने का फॉर्मूला। शार्प रेशो कभी यूज होता है, शार्प रेशो का मतलब शायद कहीं यूज होगा sir, excess return divided by standard Sharpe ratio मैंने पढ़ाया, ठीक है। तो ये सब किए। शार्प रेशो की जरूरत क्यों पड़ती, क्योंकि एक शब्द एक और टॉपिक हो है इसमें, efficient portfolio and optimum portfolio, उसमें कुछ समझाने वाली बात। ठीक है। तो सर मार्कोविट्ज बोलता है वो तो बात समझ में आई, उसके बाद हम किस पे पहुँचे, सीएपीएम। ओके सर, क्योंकि प्रॉब्लम थी किसमें, एमपीटी में, क्योंकि वो आपस में दो तीन स्टॉक का आपस में कोरिलेशन निकालता था। सीएपीएम बोलता आपस में निकाल ही क्यों रहे हो, आप एक काम करो, आप मार्केट को बीच में रखो। उससे पहले एक शब्द, एक चीज और आई और उसका नाम है capital market theory. Sir capital market theory क्या बोलती? कैपिटल मार्केट थ्योरी ये बोलती कि भाई साहब आप क्यों लगा रहे हो अलग-अलग स्टॉक में पैसा। एक ये बात सच है कि आप बहुत सारे स्टॉक में पैसा लगाओगे तो रिस्क कम हो जाएगा, हाँ, तो बोले आप मार्केट में पैसा लगा दो ना। तो कैपिटल मार्केट थ्योरी बोलती कि आप सिर्फ मार्केट में पैसा लगाओ, मतलब सेंसेक्स निफ्टी में और रिस्क फ्री में, बस इन दोनों को मिलाकर ही पोर्टफोलियो बनेगा। ओके, और पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालने का formula R F, R M minus R F divided by standard deviation of market. इसका मतलब समझ रहे हो क्या, या मार्केट से एक्सेस रिटर्न कितना कमा रहे हो, यह है मार्केट का डेविएशन। तो अगर हमको पोर्टफोलियो का डेविएशन चाहिए, मतलब पोर्टफोलियो से रिटर्न चाहिए, डेविएशन ज्यादा आएगा तो रिटर्न भी ज्यादा आएगा। ओके, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकलता, अगर आप आरएम और आरएफ में पैसा लगा रहे हो, standard deviation of market into weight of market. Sir, और आरएफ का आरएफ का स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो होता है, ये मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है सर। और कैपिटल मार्केट लाइन का ये लाइन बताएँ, पर ये लाइन आपके काम नहीं आएगी, एग्जाम में आता नहीं। इक्वेशन ऑफ सीएपीएम ये आपको आता है, R F plus R M minus R F into beta. और बताया था सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क होता है। सिस्टमैटिक रिस्क का मतलब मार्केट रिलेटेड, और अनसिस्टमैटिक रिस्क को मैंने नाम दिया स्पेसिफिक रिस्क, ठीक है सर। सिक्योरिटी मार्केट लाइन बोला जाता है, इस इक्वेशन को सिक्योरिटी मार्केट लाइन भी बोला जाता है, सीएपीएम के इक्वेशन को, ठीक है सर। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद बीटा कैलकुलेशन पढ़ा। अब यार बीटा निकालने के बड़े सारे फॉर्मूले हैं। अगर सिर्फ दो ही साल का रिटर्न दिया हुआ है तो बीटा निकालने का फॉर्मूला है change in stock return change in market, अगर दो ही ईयर का दिया है तो। पर दो से ज्यादा साल का दिया तो टोटल मिलाकर तीन फॉर्मूले हैं, तीनों से आंसर एक जैसा है। स्टॉक का return, deviation of X, deviation of Y into correlation. X Y का मतलब मार्केट, मार्केट के डेविएशन होने से स्टॉक का कितना डेविएशन होता है, ठीक है सर। दूसरा कोवेरियंस एक्स वाई और वेरिएंस ऑफ मार्केट, और तीसरा ये वाला formula summation of X. Sir इसकी अगर जरूरत पड़ी तो करना, नहीं तो जरूरत नहीं, ये दोनों में से कोई भी एक फॉर्मूला लगा लेना, आंसर ही, ठीक है सर। बीटा निकल गया। उसके बाद क्या पढ़ेंगे, उसके बाद बीटा मैनेजमेंट। और याद रखना बीटा मैनेजमेंट पोर्टफोलियो में भी है और बीटा मैनेजमेंट आपका डेरिवेटिव में भी है, इसलिए आने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। बीटा मैनेजमेंट में क्या था सर, बीटा मैनेजमेंट में हम लोग मार्केट को देखते हुए मार्केट में क्या होने वाला है उसको देखते हुए बीटा कम या ज़्यादा करते थे। अच्छा, अगर हमको ऐसा लगता है कि मार्केट डाउन होने वाला तो हम अपने पोर्टफोलियो का बीटा कम रखते थे और उसके लिए हम किन किन चीज़ों की हेल्प लेते थे, या तो रिस्क फ्री में इन्वेस्ट कर दीजिए या तो बोरो कीजिए, या रिस्क फ्री में नहीं चाहते तो अदर सिक्योरिटी जिसका बीटा कम है उसको खरीद लो और एग्जिस्टिंग को बेच दो। तो यही कुछ किया था, या आरएफ को यूज करके और अदर स्टॉक को यूज करके, ठीक है। और वेट कैसे निकालते थे? Target beta divided by beta of portfolio. फिर एक और आता था कि यार हमको स्टॉक खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, उसके लिए क्या निकालते थे? अल्फा। तो अल्फा क्या था? अल्फा था कि प्रोबेबिलिटी वगैरह को देखते हुए हमें उम्मीद है कि हम इतना रिटर्न कमाएँगे, पर बीटा को देखते हुए, रिस्क को देखते हुए इतना कमाना चाहिए, इतना कमाएँगे और इतना कमाना चाहिए, तो जितना कमाना चाहिए उससे ज्यादा कमाएँगे तो हम क्या, ये तो अच्छी बात है। तो अल्फा निकलता था, अगर अल्फा पॉजिटिव है तो खरीद लो भाई स्टॉक, अगर अल्फा नेगेटिव है तो स्टॉक को बेच दीजिए, ठीक। उसके अलावा एसेट प्राइसिंग, पी जीरो निकालते D one divided by K E minus G, और फिर अंडर प्राइस ओवर प्राइस, ये तो हमको सिक्योरिटी वैल्यूएशन में हमने ढंग से पढ़ा हुआ है। ओके, अब एक और टॉपिक है systematic risk, unsystematic risk and total. पता नहीं मुझे लग रहा है यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, तो प्लीज देख लीजिए। सबसे पहले single stock, sir total risk का मतलब क्या होता है? टोटल रिस्क का मतलब होता है स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरिएंस। याद रखना कि यहाँ पूरा काम वेरिएंस में होगा, वेरिएंस। ओके सर, वेरिएंस जो स्टैंडर्ड डेविएशन आता है ना उसको स्क्वायर कर लेना। और सर सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला क्या? सिस्टमैटिक मतलब यार मार्केट में जितना डेविएशन होता है और हमारा बीटा 1.5 है तो उसका डेढ़ गुना ज्यादा डेविएशन हमारे स्टॉक में होगा। किसकी वजह से? मार्केट की वजह से। This is systematic risk. Formula beta square और variance of market. Unsystematic risk कैसे निकालते हैं वो सर? जो टोटल रिस्क है और उसमें से सिस्टमैटिक माइनस कर देंगे तो जो आएगा वो तो अनसिस्टमैटिक रिस्क। और सर ये आर स्क्वायर आता है कि आ जाता है कभी कभी एग्जाम में, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन बोलते हैं, प्लीज देख लेना। वो क्या बोलता है? वो बोलता है कि भाई सिस्टमैटिक रिस्क टोटल रिस्क का कितना परसेंटेज है, सिस्टमैटिक रिस्क टोटल रिस्क का कितना परसेंटेज है, उसको बोलते हैं coefficient of determination. Total risk, systematic risk और अनसिस्टमैटिक रिस्क जैसे आप सिंगल स्टॉक का निकालते हो वैसे ही पोर्टफोलियो का निकलता है। हाँ।
सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो सबसे पहले निकालो, क्योंकि बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो निकालते ही हो आप वेटेड एवरेज, तो बस यहाँ बीटा इसकी जगह आप बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ले लेना। अब अनसिस्टमैटिक रिस्क निकालने के दो तरीके, कौन कौन से, दोनों में से किसी भी एक मेथड से निकाल सकते हैं। Sir total risk of portfolio है उसमें से माइनस कर दो सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो, बात खत्म। या फिर unsystematic risk of A square weight of A square, unsystematic risk of B square weight of B square, ऐसे करके कर सकते हैं। तो टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकल सकता है? टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो दो तरीके से निकल सकता है। शार्प के हिसाब से मांगा है कि मार्कोविट्स के हिसाब से मांगा। इट मीन्स सर ये तो हमको आता है standard deviation of A square weight of A square standard deviation weight of B square two A B weight of, और यहाँ कोवेरियंस। अब सुनो, अब ये काम की चीज, अगर स्पेसिफिकली बोलेगा कि मार्कोविट्स के हिसाब से निकाली है तो वो आपको डेटा देगा। मार्कोविट्स मतलब हमने पहले किया था। कोवेरियंस कैसे निकलेगा, standard deviation of A into standard into correlation A. अगर बोलेगा शार्प मॉडल से निकालो तो बीटा ऑफ बीटा बी और वेरिएंस ऑफ मार्केट। अगर सर कुछ नहीं बोला है तो प्लीज ऐसे ही करना, शार्प के हिसाब से जो कोवेरियंस दिया रहेगा ना उसके हिसाब से निकाल, ज्यादा सोचना मत। तो बस यही चीज आती है सीएपीएम में। फिर आगे चले तो आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियोरी आया था। सर आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी में क्या होता था? आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी में हम ये कहते थे कि भाई साहब ऐसा है कि एक्सपेक्टेड रिटर्न सिर्फ और सिर्फ सेंसेक्स के, के हिसाब से नहीं चलता है, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, इंटरेस्ट रेट, इन्फ्लेशन रेट। तो बोले factor risk premium one into beta one, factor risk premium two into beta, तो ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं। ठीक है, इसमें एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है जिसमें शॉर्ट, अ, बोरोइंग भी है, तो प्लीज कर लें, शॉर्ट सेल है जिसमें ए बी करके स्टॉक मल्टी फैक्टर वाला। ओके सर, आगे चले, पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग में एक तो था बाय एंड होल्ड स्ट्रेटजी, ठीक है सर, बाय एंड होल्ड तो कुछ था ही नहीं। दूसरा constant mix, constant mix, constant ratio plan, उसमें क्या करता है, एक इसका क्वेश्चन जो है मिस सुनिधि वाला क्वेश्चन है, उसमें इक्वल इक्वल जब भी पोर्टफोलियो में चेंज होता था, एनएवी में चेंज होता था, तो दोनों को हम इक्वल मेंटेन करते थे, कुछ बेच देते थे, कुछ खरीद लेते थे। और तीसरा है सीपीपीआई, आया नहीं है तो प्लीज सीपीपीआई देख सकते हो तो बहुत अच्छी बात। और उसमें इक्विटी में कितना पैसा लगाना है, तो बोले जितना पैसा हमको मिला है उसमें से फ्लोर माइनस कर देना, फ्लोर मतलब मिनिमम, और उसको मल्टीप्लायर कर देना। ये रिवीजन तभी समझ में आएगा जब आपने मुझसे पढ़ा हुआ होगा।
इसके बाद क्या आता था सर? इसके बाद आता था शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल। मुझे नहीं लगता कि कोई इसको देखकर जाएगा, तो प्लीज़ छोड़कर जा सकते हो। हालाँकि मैंने लिख दिया तो वो अलग बात है, आप छोड़ सकते हो इसको, क्योंकि यार इसको करने में कम से कम आपको बहुत टाइम लगे, पर फिर भी अगर ये फॉर्मूला देख लोगे तो बहुत। कैरेक्टरिस्टिक लाइन भी आ सकता है। सर कैरेक्टरिस्टिक लाइन क्या होता है? कुछ नहीं, ई आर निकालने का एक फॉर्मूला है, alpha plus beta R M. इसमें होता क्या, अल्फा निकालना होता है, वो तो निकल जाएगा, और बीटा आर एम करके काम हो जाएगा। ठीक है सर, इसको तो मैं करवा नहीं सकता। कॉर्नर थ्योरी क्योंकि पिछले अटेम्प्ट में आ चुका है तो चांसेस कम है। ठीक है, अगले चैप्टर पे चलते हैं। अगला चैप्टर म्यूचुअल फंड करते हैं और फिर देखते हैं। हर चैप्टर को मैं इसी तरह से रिवाइज करवाऊंगा, कम से कम थोड़ी बहुत चीज़ें, पूरा कॉन्सेप्ट करवा ही नहीं सकता तो रिकॉल हो जाएगी। चलो जी, अब बात है म्यूचुअल फंड का चार्ट, फॉर्मूले। म्यूचुअल फंड में बेसिकली क्या था, अगर बात करूं म्यूचुअल फंड की तो सर उसमें एक एनएवी कैलकुलेशन का था। यस, एनएवी कैलकुलेशन में एंट्री लोड, एग्जिट लोड, ये दो तीन चीज़ें थी। उसके बाद रिटर्न कैलकुलेशन का था, रिटर्न, होल्डिंग पीरियड रिटर्न और एनुअल रिटर्न निकालते थे। उसके बाद परफॉर्मेंस इवेल्युएशन था, Jensen alpha alpha, Jensen alpha, Sharpe ratio, वो काम कर, तो थोड़ा थोड़ा है, कुछ स्पेशल है नहीं। अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन में, सॉरी, एक तो था एनएवी कैलकुलेशन, ठीक है जी, एनएवी कैलकुलेशन। एनएवी कैसे निकालते थे? कुछ था नहीं म्यूचुअल फंड में, एसेट्स, और एसेट्स में बेसिकली पैसा कहाँ लगा रहता है? शेयर्स में। तो एसेट्स माइनस लायबिलिटी और जो भी आए divided by number of units करोगे तो एनएवी है। अब यार दो टाइप के लोड दिया रहता है। अगर एक बात मैंने आपसे ये कहा था सर, ओपन एंडेड और क्लोज्ड एंडेड भी म्यूचुअल फंड होते, वो अब हमारे काम की चीज नहीं है, काम की बात करेंगे। अगर म्यूचुअल फंड यूनिट से बेचेगा तो और ज्यादा में बेचेगा, बेचेगा मतलब सर आप एंट्री लोगे तो एंट्री लोड क्या होगा, बेचते समय ऐड हो जाएगा। बेचोगा, म्यूचुअल फंड बेचेगा तो और ज्यादा में बेचेगा, उसको बोलते हैं एंट्री लोड या उसको बोलते हैं फ्रंट एंड लोड। अच्छा, और जो एनएवी में प्लस करके निकालते उसको बोलते हैं पब्लिक ऑफरिंग प्राइस। बस आपको ये याद रखना, पब्लिक ऑफरिंग प्राइस पीओपी बोलते। सर दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है एग्जिट लोड। सर ये क्या होता है एग्जिट लोड? भाई आप यूनिट होल्डर हो, आपको हम हमारा पैसा वापस चाहिए और आप यूनिट वापस कर रहे हो। अच्छा, आप बाहर निकल रहे हो, एग्जिट हो रहे हो, तो अगर मैं वापस आपसे खरीदूंगा तो कम में खरीदूंगा, मतलब उसमें से क्या माइनस करोगे? एग्जिट लोड माइनस कर दोगे। इसको बैक एंड लोड भी बोलते हैं।
और एक फॉर्मूला आता कभी कभी एक्सपेंसेस रेशो, एक क्वेश्चन में आया था एक्सपेंसेस रेशो, और एक्सपेंसेस रेशो का formula expenses per unit divided by NAV. इससे क्या पता लगता है? इससे ये पता लगता है यार कौन सा म्यूचुअल फंड कितना खर्चा करता है पर यूनिट बेसिस। तो दूसरा क्या है? दूसरा रिटर्न कैलकुलेशन। अब रिटर्न कैलकुलेशन में एक बात है कि म्यूचुअल फंड टॉपिक में हमेशा हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल, होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालने के लिए मुझे फॉर्मूला आपको कुछ करवाने की जरूरत नहीं है, आपको पता है holding period return, change in NAV और, और म्यूचुअल फंड को इनकम कहाँ से होगी, जिस कंपनी में पैसा लगाया है म्यूचुअल फंड ने उससे डिविडेंड मिलेगा और वो जो डिविडेंड मिलेगा हम बांट देंगे, तो डिविडेंड इनकम। और जिस कंपनी में शेयर पैसा लगाया है उस कंपनी के शेयर्स को बेच के जो कैपिटल गेन मिलेगा वो भी म्यूचुअल फंड यूनिट होल्डर को बांट देंगे, divided by beginning NAV into hundred, तो ये क्या जाएगा होल्डिंग पीरियड रिटर्न। ठीक है, सिंपल है। पर हमेशा हम एनुअलाइज रिटर्न निकालेंगे, और एनुअलाइज रिटर्न कैसे निकलता, होल्डिंग पीरियड रिटर्न जितने पीरियड तक होल्ड किया था इंटू ट्वेल्व करेंगे तो एनुअलाइज रिटर्न निकल जाएगा, सिंपल है। ठीक है सर। एक आता है, इसमें फॉर्मूले ज्यादा है ही नहीं, पूरा कॉन्सेप्चुअल सर। और क्या आता है, एक आता है इंडिफरेंस रिटर्न, ये इंपॉर्टेंट है, इंडिफरेंस रिटर्न। इंडिफरेंस रिटर्न होता क्या था सर, ये बता दो। इंडिफरेंस रिटर्न में, इंडिफरेंस रिटर्न में एक इक्विटी में पैसा लगाना है और एक म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना है। इक्विटी में पैसा लगाए खुद से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, या म्यूचुअल फंड के थ्रू पैसा लगाए, म्यूचुअल फंड को हम पैसे देंगे और म्यूचुअल फंड इक्विटी में लगाएगा। तो हमारा ये कहना है कि यार इक्विटी से अगर हमारा 16% की रिटर्न हो रही है तो म्यूचुअल फंड से भी 16 की तो रिटर्न होना चाहिए। आखिर म्यूचुअल फंड कितना कमाए, म्यूचुअल फंड कितना कमाए कि हमारा रिटर्न बराबर हो जाए, बस यही क्वेश्चन था। तो यहाँ किसका रिटर्न निकालना, यहाँ निकालना हमको म्यूचुअल फंड कितना कमाए, और यहाँ किसका रिटर्न, इक्विटी का रिटर्न। हाँ सर, इक्विटी का रिटर्न इतना, इक्विटी इतना हमको चाहिए। वन माइनस म्यूचुअल फंड को पैसा देते हैं हम तो इनिशियल एक्सपेंसेस होगा, तो वो इनिशियल एक्सपेंसेस कट जाएगा और हर साल के रिकरिंग एक्सपेंसेस माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगी। हालांकि मैं कॉन्सेप्ट के साथ ढंग से समझा चुका। ठीक है सर। तो, तो म्यूचुअल फंड में बेसिकली जो हमको करना था एक एनएवी कैलकुलेशन था, एक रिटर्न कैलकुलेशन। ठीक है। इसके अलावा क्या था सर, इसके अलावा हेज फंड था। हेज फंड क्या होता, तो हेज फंड का मैंने बताया था कि म्यूचुअल फंड में सभी पब्लिक इन्वॉल्व होती है, हेज फंड कुछ लोगों से ही हम पैसे लेकर, अ, कहीं इन्वेस्टमेंट का सोचते हैं, सेलेक्ट मतलब बड़े पूंजीपति लोगों से पैसे लिए जाते हैं। मैं सीए हूं और मैं सेलेक्टेड 10 लोगों से पैसा लेकर आपका फंड मैनेज करूंगा।
तो बदले में, बदले में बहुत सारी चीजें थी इस पे, पर आता एक ही क्वेश्चन है, वो है फीस कैलकुलेशन के लिए। और दो टाइप की फीस होती है, कौन-कौन सी फीस कैलकुलेशन होता था इसमें? एक होता था बेसिक फीस, जितने का भी उन्होंने पोर्टफोलियो दिया उसका कुछ परसेंटेज दिया रहेगा, वो तो चाहे आप उसको बढ़ाओ चाहे पोर्टफोलियो कम कर दो, वो पोर्टफोलियो पर उस एसेट्स पर आपको इतना एक परसेंट देना पड़ेगा, वो परसेंटेज दिया रहेगा। दूसरा क्या होता? दूसरा होता है इंसेंटिव, इंसेंटिव फीस। और इंसेंटिव फीस में ऐसा लिखा रहता, लिखा रहेगा कि जो पिछले दिनों में जो मैक्सिमम वैल्यू गया, अगर उससे ऊपर वैल्यू हो गया तो उस जितना एक्स्ट्रा आपने बढ़ाया ना उसका आपको इंसेंटिव मिलेगा। बढ़ाया तो मिलेगा, नहीं बढ़ाया तो नहीं मिलेगा। This is incentive. इसका एक क्वेश्चन है, प्लीज देखकर चले जाना, पता नहीं मुझे क्यों लगता है कि हो सकता आ जाए। उसके बाद परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन कुछ था नहीं उसमें, मतलब हम ये चेक करते थे कि कौन सा म्यूचुअल फंड बेस्ट है। यार हमको तो पैसा लगाना है, एक में लगा है कि बहुत सारे में लगा है। तो इसमें सर शार्प रेशियो था, ट्रेनर रेशियो था और जेंसन अल्फा। शार्प रेशियो में excess return divided by standard Treynor ratio में एक्सेस रिटर्न, मतलब ये सर ये टोटल रिस्क को बेस लेता है और ये किसको सर, ये सिस्टमैटिक रिस्क को बेस लेता है, सिस्टमैटिक रिस्क, ठीक है। और अल्फा आरपी माइनस के ये समझा चुका हूं आपको। और जिसका शार्प रेशियो अच्छा है उसको हम फर्स्ट रैंक देते हैं, जिसका शार्प रेशियो कम उसको कम रैंक देते हैं। इस तरह से हम काम करते हैं। तो ये जो तीन टॉपिक है ये जनरली इनका पक्का पक्का यहीं से क्वेश्चन आए, इधर से क्वेश्चन नहीं आते। It means तीन टॉपिक आपको करना है, एनएवी कैलकुलेशन करना है, रिटर्न कैलकुलेशन करना और परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन करना, ठीक है। इसके अलावा ये दो टॉपिक है जो पूछा जाता है, एक फार्मा मॉडल नेट सेलेक्टिविटी और एक tracking error. Sir Fama net selectivity में क्या होता था? कुछ नहीं है भाई, ये सिंपल है। फार्मा नेट सेलेक्टिविटी में हम कहते हैं कि अल्फा निकालने का फॉर्मूला क्या था? सर अल्फा निकालने का फॉर्मूला था आरपी माइनस के, और के किससे निकालते थे? सिक्योरिटी मार्केट लाइन। ये आपको पता है सिक्योरिटी मार्केट लाइन क्या होता है। फिर हम कहते थे कि नहीं यार ऐसे ऐसे ये चीजें गलत है, इस पर इस पर इस पर पोर्टफोलियो मैनेजर ने अपना स्किल यूज नहीं की, स्किल की वजह से जो होगा उसका बोले स्किल के due to skill of manager, बोले आरपी तो रहेगा लेकिन यहाँ कैपिटल मार्केट लाइन डाल देना, मतलब रिटर्न कौन सी जो कैपिटल मार्केट लाइन से आई है उसको कहा जाता है कि return due to skill of manager. Manager ने स्किल यूज करके ये कमाया। और सर सीएमएल का इक्वेशन क्या था ये तो आपको पता होगा, RF plus R M minus R F, standard deviation of market और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। मतलब हम यहाँ टोटल रिस्क की बात करते हैं, यस।
यहाँ स्किल यूज किया और सर और एक्स्ट्रा कमाया, मतलब इससे भी इसमें मान लो, सुन लो सुन लो बेटे, सर मान लो इसमें आया पंद्रह, पाँच परसेंट, ठीक है, और इसमें डिफरेंस आया दो परसेंट, तो टोटल एक्स्ट्रा कमाया है पांच, पर एक्चुअल में अपना स्किल यूज के टू ही परसेंट कमाया है, जो एक्स्ट्रा थ्री परसेंट कमा रहा है ना, एक्स्ट्रा थ्री परसेंट वो अनसिस्टमेटिक रिस्क की वजह से कमा रहा है। मतलब C M L minus S M L कर लेना, इसका वीडियो डाला हुआ है यूट्यूब में, प्लीज देख लेना सर। और एक कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट था ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर में क्या होता था? ट्रैकिंग एरर में पोर्टफोलियो मैनेजर ने जो कमाया है उसका रिटर्न और एक बेंचमार्क रिटर्न, बेंचमार्क रिटर्न यार इतना कमा पंद्रह, बेंचमार्क रिटर्न मतलब, मतलब सर दस कमाना चाहिए था और कमाए कितना, बारह कमाया, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है उसको बोलते हैं एक्टिव रिटर्न टू परसेंट। तो इस तरह से हम डिफरेंस एक दो तीन चार पांच साल होगा तो इस तरह से हम डिफरेंस निकालते थे, इसको बोलते थे एक्टिव रिटर्न। और इसका क्या निकालते थे हम, स्टैंडर्ड डेविएशन, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन। अच्छा सर, वैसे ऑब्जेक्टिव क्या है sir? Standard deviation x minus x bar square, मतलब ये एक्टिव रिटर्न है, डिवाइडेड बाय एन होना चाहिए, फॉर्मूले में एन माइनस वन लिखा हुआ, ठीक है, इसी को आप ट्रैकिंग एरर बोलते हैं। सर इससे हम क्या निकालना चाहते हैं? हम ये निकालना चाहते हैं कि भगवान कहीं ज्यादा डेविएशन तो नहीं है, सोच के बताना। अगर ज्यादा डेविएशन है, ज्यादा डेविएशन है, मतलब ज्यादा डेविएशन कब आएगा? ज्यादा सोच के देखना बेटे, वैसे यहाँ कॉन्सेप्ट समझाने का टाइम नहीं है। दो तीन दो तीन दो तीन इस तरह से दिया है। एक्सेस जो एक्स्ट्रा रिटर्न है ना, एक्टिव रिटर्न, कभी दो परसेंट फिर तीन परसेंट फिर दो परसेंट फिर तीन परसेंट, तो सर डेविएशन बहुत कम आएगा। यस, तो हम कहेंगे ठीक है यार, लेकिन लेकिन कभी टू आ गया, कभी टेन आ गया, कभी ट्वेंटी आ गया, फिर टू आया, फिर थ्री, it means यार जो बीच बीच में कमाया है ना एक्टिव, वो तो तुक्के से कमाया है, बस वही निकालने की, ज्यादा डेविएशन मतलब ज्यादा एरर है, तुक्के से कमाया, वही चीज है। अभी यहाँ कॉन्सेप्ट समझा नहीं सकता, तो वही ट्रैकिंग एरर निकालेंगे और एक इंफॉर्मेशन रेशो निकालते हैं। इंफॉर्मेशन रेशो पूछ सकता है सर ये क्या है, जो बोले एवरेज एक्टिव रिटर्न निकलेगा डिवाइडेड बाय, सर ये शार्प रेशो जैसा है ना, excess excess return divided by standard deviation, yes, और हायर is better है ना यार, रिस्क के पीछे कितना एक्स्ट्रा रिटर्न, यस सर। तो ऐसा है कि इन फॉर्मूले का तभी मदद मिलेगी जब आपको ये कॉन्सेप्ट पता हो, नहीं तो समझ में नहीं आए। ठीक है, म्यूचुअल फंड खत्म, यस सर।
चलो जी नेक्स्ट टॉपिक डेरिवेटिव्स। और डेरिवेटिव में भी फॉर्मूले अगर मेरी नज़रों से देखो तो बहुत कम फॉर्मूले हैं। डेरिवेटिव में था क्या स्पेशल? सर डेरिवेटिव में दो पार्ट थे अगर बेसिकली बात करो तो, एक था ऑप्शन और दूसरा था फ्यूचर। तो पार्ट दो पार्ट है अगर मैं कहूँ, एक ऑप्शन और एक फ्यूचर। तो सर ऑप्शन में क्या था? तो ऑप्शन जो हमने टोटली जो बात किया ऑप्शन में, एक तो बेसिक्स किया था, यस। बेसिक्स में क्या सीखा था? Call option, put option. Call option कब खरीदते हैं सर? जब प्राइस बढ़ता है, प्राइस बढ़ता है तो कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करते हैं। और सर पुट ऑप्शन जब प्राइस गिरता है तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेते हैं, ठीक है, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन। और एक होता था अमेरिकन ऑप्शन और यूरोपियन ऑप्शन। अमेरिकन ऑप्शन कब एक्सरसाइज होता है? अमेरिकन ऑप्शन एक्सरसाइज होता है कभी भी, मतलब मैच्योरिटी को भी उससे पहले भी। ओके सर, और यूरोपियन ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ मैच्योरिटी को एक्सरसाइज हो। ये सब बेसिक्स में पढ़ा था। इसके बाद हमने क्या पढ़ा था सर? इसके बाद हमने पढ़ा था यार ऑप्शन या तो इन द मनी होता है, या तो आउट ऑफ द मनी होता है, या तो एट द मनी होता है। अगर मैं कहूँ कॉल ऑप्शन, कॉल ऑप्शन में हम क्या चाहते हैं? प्राइस ज्यादा हो। अगर करंट मार्केट प्राइस ज्यादा एक्सरसाइज प्राइस से, मतलब ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता, तो ऐसे ऑप्शन को बोलते हैं इन द मनी. तो call option in the money कब कहलाएगा? जब प्राइस ज्यादा रहेगा। और call option out of the money कब कहलाएगा? जब प्राइस कम रहेगा। और एट द मनी तो आपको ऐसे ही ऐसे put option in the money कब कहलाएगा? जब सब स्टॉक का प्राइस कम रहेगा। यस सर, ये आ सकता है कि नहीं आता, पर कभी-कभी क्वेश्चन में दे देता कि call option in the money है। इन द मनी तो आपको समझना पड़ेगा कि एक्सरसाइज प्राइस और मार्केट प्राइस एक बराबर है। ठीक है सर। इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था? इसके अलावा हमने डेरिवेटिव में और एक चीज पढ़ा था बेसिक्स में, इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू। मतलब यार जो प्रीमियम दिया जाता है ना, उस प्रीमियम को हमने दो पार्ट में बांट दिया। अगर मान लो कॉल ऑप्शन है तो कॉल ऑप्शन तभी एक्सरसाइज होगा अगर मैं कहता हूं कि मान लो सर कॉल ऑप्शन का प्रीमियम है पंद्रह रुपए, प्रीमियम एक्चुअल प्रीमियम अमाउंट है फिफ्टीन रुपीस। अगर आज ही एक्सरसाइज कर ले तो कॉल ऑप्शन से हमें दस रुपए का ग्रॉस पे ऑफ मिलेगा अगर आज ही एक्सरसाइज कर ले। पर यार हमसे लिया कितना जा रहा? फिफ्टीन। तो वो जो पांच रुपए लिया जा रहा वो क्यों लिया जा रहा है? क्योंकि आज आप आज तो एक्सरसाइज कर सकते हो अगर अमेरिकन है तो, पर और भी टाइम है तो उस टाइम का आपको पांच रुपए देना पड़ेगा। दिस इज टाइम वैल्यू, या इसी को बोलते हैं वॉलेटिलिटी प्रीमियम। अच्छा सर, ये कहाँ काम आता है? ये काम आता था टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल।
तो सर सीधी बात आप ये बोल रहे हो कि call option premium intrinsic value कब कहलाएगा? अगर कॉल ऑप्शन है तो S minus E intrinsic value, या तो फिर जीरो, क्योंकि ग्रॉस पे ऑफ नेगेटिव हो नहीं सकता। तो इंट्रिंसिक वैल्यू या तो पॉजिटिव होगा या तो जीरो होगा। ऐसी पुट ऑप्शन में स्टॉक प्राइस कम होगा। सर आ, एक बात बोलूं, यस, कॉल ऑप्शन अगर ऑप्शन इन द मनी है तो इंट्रिंसिक वैल्यू उन दोनों के बीच का ग्रॉस पे ऑफ हो जाएगा। पर ऑप्शन अगर आउट ऑफ द मनी है या फिर एट द मनी है तो इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो होगा। अगर ऐसा समझना है समझ सकते हैं। टाइम वैल्यू कैसे निकालेंगे? जो प्रीमियम पे कर रहा है उसमें से माइनस कर देंगे इंट्रिंसिक वैल्यू। ठीक है। इसके अलावा शॉर्ट सेलिंग था तो शॉर्ट सेलिंग पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा एक्सपेक्टेड वैल्यू से क्वेश्चन आया, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन क्या होता है सर? एक्सपेक्टेड वैल्यू तो हम आता ही है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। फ्यूचर में जो ग्रॉस पे ऑफ आएगा, ग्रॉस पे ऑफ पॉजिटिव भी होगा जीरो भी होगा, उसको हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्रॉस पे ऑफ को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आएगा उसका नाम रहेगा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन। ठीक है जी, ओके। तो एक तो बेसिक्स में हमने ये चीजें पढ़ा था, बिल्कुल सिंपल। ऑप्शन में जो दूसरा पार्ट है, अगर एक और एक पार्ट है जिसका नाम है ऑप्शन स्ट्रेटजी, उसको मैंने नहीं डाला है क्योंकि वहां से क्वेश्चंस भी नहीं है। स्ट्राइडल था, स्ट्रैंगल्स था, स्ट्रिप था, स्ट्रैप था, इंपॉर्टेंट नहीं है। हालांकि ऑप्शन स्ट्रेटजी पे क्वेश्चन नहीं है, बस उन्होंने कॉल और पुट खरीदा ऐसा बताता है और पूछता है, तो वो तो सिंपल है। लेकिन तीसरा और एक इंपॉर्टेंट पा-, पार्ट था जिसका नाम था option pricing. Option pricing, option pricing निकालने के तीन मेथड, एक था बाइनोमियल, एक था पुट कॉल पैरिटी और एक था बीएसएम। मैं पूरा टॉपिक रिवीजन नहीं करवा रहा हूँ, सिर्फ फॉर्मूला रिवाइज करवा रहा हूँ। ठीक है सर। बाइनोमियल मॉडल से वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने के तीन तरीके थे। एक था रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, रिस्क न्यूट्रल। दूसरा क्या था सर? दूसरा था डेल्टा हेजिंग, उसका भी एक क्वेश्चन है मिस्टर दयाल वाला, प्लीज वो क्वेश्चन कर लेना। और तीसरा था हमारा रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच, उससे कभी क्वेश्चन आया नहीं है तो मैंने फॉर्मूले में नहीं डाला, ज़्यादा फॉर्मूले नहीं चाहिए। ठीक है, तो पहले बात करते हैं बाइनोमियल।
अगर बाइनोमियल की बात करूं, बाइनोमियल में रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, तो सर इसमें प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी निकालते थे। प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या था? R minus D U minus D. मैं समझाऊंगा नहीं कि क्या कहना चाहता था फॉर्मूला, ठीक है। और कॉल ऑप्शन का वैल्यू कैसे निकालते थे? C U P plus C D one minus P divided by capital R. ये आपको पता, आर का मतलब, आर का मतलब यहाँ रिस्क फ्री रेट लेना है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी निकालते थे और उसको मल्टीप्लाई किया, यहाँ कॉल का पे ऑफ इनटू प्रोबेबिलिटी। और सर ये प्रोबेबिलिटी हमेशा अपर प्राइस का निकलता है। और पुट का भी आप फॉर्मूला सिंपल है, बस आपको याद दिला रहा हूँ, ऐसा फॉर्मूला था। दूसरा करते थे हम डेल्टा हेजिंग। डेल्टा हेजिंग में सबसे पहले हम डेल्टा निकालते थे। सर ये डेल्टा हेजिंग क्या है? डेल्टा हेजिंग भी यूज हो रहा है वैल्यू ऑफ कॉल निकालने के, वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने। Sir change in value of option divided by change in share price, yes उसको डेल्टा कहते थे। सपोज डेल्टा निकल गया पॉइंट फाइव, इसका मतलब होता था यार शेयर के प्राइस के चेंज होने से ऑप्शन के वैल्यू में कितना चेंज होगा। वो हमारे काम का नहीं है, वो थियोरेटिकल है। अगर डेल्टा निकला पॉइंट फाइव तो हमें इसके बाद एक स्ट्रेटजी बनाना पड़ता था और उसमें हमेशा हम राइट करते थे, राइट करते थे वन कॉल और खरीदते थे point five share. Please delta hedging का क्वेश्चन आएगा तो आपको राइट ही लिखना है, हालांकि बहुत सारे तरीके पर राइट ही लिखना है। राइट करते थे वन कॉल, डेल्टा निकला पॉइंट फाइव तो एक स्ट्रेटजी बनता था जिसमें राइट करते थे वन कॉल और बाई करते थे पॉइंट फाइव शेयर्स। उसके बाद सीधा हम सी जीरो निकालते थे, एस जीरो इंटू डेल्टा, क्योंकि शेयर खरीद रहे हो पॉइंट फाइव तो पैसा कितना जाएगा और फ्यूचर में पैसा कितना आएगा, तो दो प्राइस हो सकते थे, दो पॉसिबल प्राइस, उसके हिसाब से हम कैश फ्लो निकालते थे और उसका प्रेजेंट वैल्यू करते, ठीक है। एक तो था put call parity. Sir put call parity का इक्वेशन था कि यस पुट कॉल पैरिटी का इक्वेशन था। और पुट कॉल पैरिटी के इक्वेशन में क्या था सर, इधर लिखते थे प्रोटेक्टिव पुट, प्रोटेक्टिव पुट मतलब, मतलब S zero plus P zero, S zero plus P zero, stock खरीदोगे, यस, और स्टॉक खरीदोगे तो स्टॉक का प्राइस कम ना हो जाए इसलिए पुट भी खरीदोगे। और इधर क्या करते थे, कॉल ऑप्शन खरीदते थे और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सरसाइज, ये इक्वेशन था। और जिधर का कम होता था वो हम खरीदते थे, अगर इधर का कम होता था इधर का ज्यादा होता था स्टॉक खरीदते थे, पुट खरीदते थे, कॉल बेचते थे और जेडसीबी। इसके बाद क्या पढ़ा था, बीएसएम। बीएसएम बहुत सारे बच्चे छोड़कर जाते हैं, क्यों छोड़कर जाते हो, एक आध क्वेश्चन कर लो प्लीज। बीएसएम में जो मुद्दे की बात थी वो था डी वन।
और डी वन का फॉर्मूला एक्चुअल में ये फॉर्मूला कैसे बना था, X minus mu divided by standard. हम जेड का वैल्यू निकालने की कोशिश करें तो यहाँ तो नीचे आता था पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन, इसको बोलते थे हम एक्स और इसको बोलते थे हम म्यू, ठीक है। एक्स को हम बोलते थे एल एन, यहाँ माइनस की जगह प्लस हो जाता था, मैं डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूँ। S zero divided by E plus करते थे average, R plus variance divided का एवरेज, और मल्टीप्लाई किससे करते थे, टाइम से, और यहाँ हो जाता था पीरियोडिकल। पहले डी वन निकालेंगे और डी टू निकालने का सिंपल फॉर्मूला था, डी वन में से माइनस कर देंगे पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन, निकल गया डी वन डी टू निकल गया। याद रखना हमको एरिया किधर का देखना होता है, प्लीज इस बात पे फोकस करना। सर हमको जो एरिया देखना होता है वो हमको क्यूमुलेटिव एरिया देखना होता। It means अगर उसने टेल एरिया दिया है, वन साइड का एरिया दिया है, तो वन में से माइनस करोगे तो क्यूमुलेटिव एरिया आ जाएगा। एक बार हमारा एन डी वन और एन डी टू निकल गया तो फिर फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या बोलता था सर, कॉल ऑप्शन है ना तो स्टॉक का प्राइस ज्यादा होना चाहिए, तो स्टॉक का प्राइस ज्यादा होना चाहिए और माइनस क्या करेंगे, exercise price, yes S minus E. पर यार ई तो फ्यूचर का है ना, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू, बस यहाँ एन डी वन और एन डी टू। और सर पुट ऑप्शन है तो, तो स्टॉक का प्राइस कम होना चाहिए, इसलिए स्टॉक का प्राइस इधर लिखा, तो present value of exercise price, बस याद रखना ये उठाकर यहां लिख देना, पर यहां माइनस का साइन है। सर माइनस का साइन है का मतलब, मतलब सिंपल सी बात है, अब आपको क्यूमुलेटिव पुट में क्यूमुलेटिव एरिया नहीं देखना है, आपको टेल एरिया देखना है बस। तो ये फॉर्मूला प्लीज देख लेना, काम आएगा। ये था हमारा कौन सा ऑप्शन। फिर आगे हम फ्यूचर में, फ्यूचर में बेसिकली तीन जगह से क्वेश्चन है, एक मार्जिन, ठीक है सर, और एक है थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस, हम्म, और एक है beta management. Okay, theoretical future मतलब फ्यूचर प्राइसिंग। सर मार्जिन में क्या होता है, मार्जिन में दो चीजें होती है, एक होता है मार्जिन में इनिशियल मार्जिन और मेंटेनेंस मार्जिन। वैसे तो इनिशियल मार्जिन दे देता है पर कभी-कभी नहीं देता है। अगर इनिशियल मार्जिन नहीं दिया है तो उसका फॉर्मूला एक ही क्वेश्चन है, अगर मैं कहूँ स्टडी मैट की बात करूं, एवरेज एब्सोल्यूट चेंज और स्टैंडर्ड डेविएशन से तीन गुना ज्यादा लेना है, तीस स्टैंडर्ड डेविएशन इंटू थ्री, ये याद रखना ये फॉर्मूला, ठीक है सर। और सर मेंटेनेंस मार्जिन क्या है, अगर मान लो मान लो मान लो इनिशियल मार्जिन निकला दस हजार और मेंटेनेंस मार्जिन निकला सात हजार। किसी भी दिन मार्जिन का बैलेंस सेवन थाउजेंड से कम नहीं होना चाहिए, पर अगर मार्जिन का बैलेंस सिक्स थाउजेंड हो गया तो मार्जिन कॉल किया जाएगा, और कॉल करके वापस सेवन थाउजेंड तक नहीं, वापस टेन थाउजेंड, मतलब मार्जिन कितना कॉल किया जाएगा, four thousand. This is most important, यही है मार्जिन अकाउंट में, बाकी और कुछ नहीं, याद दिला रहा हूँ। हाँ सर, तो सर हो जाएगा मार्जिन का। सर उसके बाद क्या, उसके बाद फ्यूचर प्राइसिंग, एफ निकालने का फॉर्मूला क्या था, S zero one plus R minus D, या फिर एस जीरो कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है तो ई आर माइनस वाई या R minus D into T, ऐसा भी कर लेते थे। बस याद रखना डिविडेंड रेट दिया है कि डिविडेंड यील्ड दिया, ये फॉर्मूला तभी करेगा, आर माइनस डी कब कर सकते हो, तभी कर सकते हो जब डिविडेंड यील्ड दिया है। ठीक है सर। और फिर हम देखते थे एक्चुअल एफ का कंपैरिजन किससे करते थे, थियोरेटिकल एफ से। अगर एक्चुअल एफ ज्यादा है तो फिर हम कहते थे कि यार आर्बिट्रेज पॉसिबल है, एक्चुअल एफ ज्यादा है मतलब ओवर प्राइस है, ओवर प्राइस है तो सेल, ऐसा कुछ करते थे आर्बिट्रेज। फॉर्मूला नहीं, वो तो कॉन्सेप्ट है। उसके बाद क्या पढ़ा था sir, beta management. Beta management में क्या होता सर, बीटा मैनेजमेंट में हम लोग हेजिंग करते थे, और उसमें हमने ये सीखा है कि मान लो अगर हमारे पास स्टॉक है और हमको ऐसा लग रहा है कि मार्केट क्रैश होने वाला, तो सर बेच दो स्टॉक, हम बेचना चाहते नहीं है, तो फिर सर बोले जिस बात का डर उसी में बैटिंग कर लो, हम शॉर्ट पोजीशन ले लेंगे, किसमें, फ्यूचर में, इंडेक्स में शॉर्ट पोजीशन ले लेंगे। ठीक है जी, शॉर्ट पोजीशन लोगे तो कितना लोगे, परफेक्ट हेज करना है कि बीटा कम करना है कि बीटा ज्यादा करना है, तो उसके लिए हमको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालने के लिए आ सकता है। और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने का फॉर्मूला था value of portfolio target beta, अगर टारगेट बीटा के विषय में कुछ ना कहा जाए तो जीरो लेते थे, minus beta of portfolio F into M into beta of future. और हम अपोजिट पोजीशन लेते थे, अगर इधर हमारा लॉन्ग है कैश मार्केट में तो उधर शॉर्ट, अगर इधर शॉर्ट है तो उधर लॉन्ग। ठीक है सर, याद है थोड़ा, ये था बीटा मैनेजमेंट। तो बस तीन ही टॉपिक है अगर मैं कहूँ फ्यूचर में, एक मार्जिन का, एक फ्यूचर हेजिंग का और बीटा मैनेजमेंट का। अगर तीनों का एक एक क्वेश्चन भी कर देते हो ना लास्ट में तो भी टेंशन कर। बाकी तो फिर रटने के लिए रटने वाले भी क्वेश्चन है कि यार किसी में डिविडेंड यील्ड पर एनम दिया है पर हमने पूरा ले लिया, वो ऐसे यहाँ डिस्कस नहीं कर सकते, फॉर्मूला समझाते।
इसी के बाद है कमोडिटी फ्यूचर आया था। कमोडिटी फ्यूचर में एक तो फ्यूचर प्राइस कमोडिटी, कमोडिटी का एफ निकालने के लिए मैंने कहा कि कमोडिटी में एफ क्या होना चाहिए, बोले स्पॉट। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कमोडिटी फ्यूचर में फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हमारा क्या क्या बचेगा आज? सर स्पॉट बचेगा, ठीक है। अगर आज खरीद लेते तो स्टोरेज का भी तो लगता, तो present value of storage cost minus, अगर आज ही हम खरीद के रखते तो हमको एक फायदा होता कि अगर कभी भी इमरजेंसी में जरूरत पड़ी तो हमारे पास तो कमोडिटी है। तो कन्वीनियंस किसमें ज्यादा होता सर? आज खरीदने में, उसका लॉस है। It means spot forward price क्या होना चाहिए? Forward price spot plus present value of storage cost minus present value of convenience yield, और उसको हम फ्यूचर में, ठीक है सर, फ्यूचर हेजिंग करना है, मतलब, मतलब कमोडिटी हमने रखा है आज, तो यार हमको डर है, किस बात का डर है? हम या कमोडिटी खरीदना है फ्यूचर में, किस बात का, कहीं बढ़ ना जाए। कमोडिटी हमको फ्यूचर में खरीदना है, किस बात का सर? कहीं बढ़ ना जाए, हमारा ऑलरेडी लॉन्ग पोजीशन है, कहीं बढ़ ना जाए, हमको इस बात का डर है, तो चलो ना यार शॉर्ट पोजीशन लेते हैं, उसको बोलते हैं हेज रेशियो। पहले हमें, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, उसके लिए हमें बीटा निकालना पड़ेगा। बीटा कैसे? फ्यूचर के में चेंज होने से स्पॉट में कितने का चेंज होगा, तो बीटा निकालते थे और एक्सपोजर को हेज रेशियो से मल्टीप्लाई कर देते थे। That's it. मतलब यार फॉर्मूले में मैं अगर मैं कहूँ फॉर्मूले में डेरिवेटिव में भी फॉर्मूला लिखवाने वाला कुछ है नहीं, जितना हो सकता उतना फॉर्मूला लिखवा दिया। अल्टीमेटली डेरिवेटिव्स में कॉन्सेप्ट ही कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो अगर आप कहोगे कि नहीं सर और फॉर्मूले है इसके, तो इसके और फॉर्मूले है ही नहीं, बस इतने फॉर्मूले, बस इतना कर लीजिए। स्पेशली फॉर्मूले की बात करूँ, रिवीजन अलग है, फॉर्मूला अलग है, ठीक है। चलते अगले टॉपिक। हाँ जी, <clears throat> अब बात करें interest rate risk management. Interest rate risk management का पिछले अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया था और कहाँ से आया था, तो वो आया था टू पार्टी स्वैप से, ठीक है सर। तो सर इसमें बेसिकली क्या है आखिर, अगर देखा जाए तो इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में सबसे पहले एफआरए, ठीक है, तो उस पर डिस्कशन कर लेते हैं। फॉरवर्ड डेट एग्रीमेंट पार्ट है, इसमें दो बातें हैं, एफआरए फॉर हेजर्स और FRA for arbitrageurs. FRA for arbitrager के लिए एक ही क्वेश्चन है, हेजर्स के लिए क्वेश्चन आते हैं। और कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो उसमें कहता है कि यार हमने बैंक से बोरोइंग करना है, आज नहीं, आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए।
तो अगर बोरिंग करना तो हमको किस बात का डर है, कहीं रेट बढ़ ना जाए, और रेट बढ़ ना जाए तो इसलिए हम एफआरए में से हम, अ, बैंक से एफआरए बाई कर लेते, कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, इस तरह से। It means net settlement amount निकालने का क्वेश्चन। और उसके लिए फॉर्मूला जो नेट सेटलमेंट अमाउंट है ये निकालने की सिंपल टॉपिक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक क्वेश्चन इसका देखकर चले जाना। यहाँ जो एन का मतलब होता है नोशनल प्रिंसिपल, ठीक है। It means अगर मैंने एफआरए से कहा कि यार चलो एफआरए बाई किया, एफआरए बाई किया मतलब यार रेट बढ़ेगा तो मुझे डिफरेंस मिलेगा। तो डिफरेंस कैसे निकाला जाता है? मान लो मैंने एफआरए बुक किया आठ परसेंट पर कि यार आठ परसेंट से ऊपर मिलेगा तो एफआरए बैंक हमको देगा, हाँ सर, और रेट हो गया नाइन परसेंट, तो हमको कितना डिफरेंस मिलेगा, वन परसेंट। और जितना भी पीरियड है उसका बस यहाँ जो डिस्काउंटिंग करोगे, सेटलमेंट कैसे होता है उस डेट में नहीं, उसका प्रेजेंट वैल्यू सेटलमेंट होता है, तो बस उसके प्रेजेंट वैल्यू से आपको यहाँ लेना। बाकी सिंपल है, याद आ गया होगा कि आपको क्या काम करना। ठीक है सर, लेकिन इसमें एफआरए से बैंक से मिल भी सकता है और हमको देना भी पड़ सकता है। It means हमने बात किया था कि आठ परसेंट से ऊपर होगा तो एफआरए बैंक हमको देगा, बट आठ परसेंट से नीचे हो गया तो हमको देना पड़ेगा एफआरए बैंक को। तो ये आता है एक नेट सेटलमेंट अमाउंट, ठीक है। इसके अलावा एफआरए फॉर आर्बिट्रेजर में सबसे पहले हमें थियोरेटिकल एफआरए निकालना, और थियोरेटिकल एफआरए निकालने का formula bigger factor divided by smaller factor. हाँ सर ये याद है हमको, ठीक है। मैंने कहा ना रिवीजन पूरा नहीं करवा सकता। फिर हम जो थियोरेटिकल एफआरए निकलता था उसका कंपैरिजन करते थे हम एक्चुअल एफआरए से। आर्बिट्रेज वाला क्वेश्चन, अगर एक्चुअल एफआरए ज्यादा है, ज्यादा है, ज्यादा तो इन्वेस्ट करेंगे, जिसको हम बोलते थे सेल एफआरए। भाई एक्चुअल में नौ परसेंट पे आप रेट है और आप सात परसेंट तक बोरिंग एक्सेप्ट कर सकते हैं, जबकि नौ परसेंट तो इन्वेस्टमेंट कर दो यार उधर। यही कुछ किया था हमने, मेरे ख्याल से याद आ गया होगा। ऐसा कुछ करते थे हम F R A for arbitrager. लेकिन प्लीज एफ आर ए पर हेजर्स के का करके चले जाना क्वेश्चन, वो इंपॉर्टेंट। दूसरा था interest rate guarantee. Sir interest rate guarantee में क्या होता था आईआरजी, और जो क्वेश्चन है ना, एक ही क्वेश्चन है और उसमें इंटरेस्ट रेट गारंटी ही शब्द लिखा रहता था। उसमें होता क्या था, सेम एफआरए जैसा, यहाँ कितना परसेंट है एट परसेंट, तो वहां भी एट परसेंट ही था। यार आठ परसेंट से ऊपर हुआ तो जो बैंक है वो हमको डिफरेंस देगी, लेकिन आठ परसेंट से कम हुआ तो हम बैंक को डिफरेंस नहीं देंगे। मतलब सर ये ऑप्शन जैसा है क्या? यस, मतलब इसको आप फ्रैक्शन भी बोलते हो। और इसमें क्या होता है, इसमें प्रीमियम पैड करना होता है। एफआरए में प्रीमियम पैड नहीं होता, पर इसमें आपको प्रीमियम पैड कर, मतलब यार इंटरेस्ट रेट गारंटी में सर एक बात समझ में आती है कि यार हमको मिलेगा, हमको देना नहीं पड़ेगा, ऑप्शन टाइप का ही है।
एक था interest rate future, future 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 में होता क्या था, फ्यूचर हेजिंग होता क्या एक्चुअल में? यार हमको किस बात का डर है, रेट बढ़ेगा, रेट बढ़ने का डर है तो हम सर लॉन्ग पोजीशन ले लेंगे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में, यस। पर कोटेशन ना वो लिखा रहता है हंड्रेड माइनस रेट, कोटेशन ऐसा होता है हंड्रेड माइनस रेट। सर उसमें क्या होगा, इसमें आपको जो बैटिंग की जाती है ना वो इंटरेस्ट पे नहीं की जाती है, हंड्रेड माइनस रेट पे की जाती है। मतलब आपका जेड सी बी या फिर कोई बॉन्ड्स पर बैटिंग की जाती है। ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ, रेट के बढ़ने से बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा। अगर हमें ऐसा लग रहा है कि इंटरेस्ट का रेट बढ़ना है तो वैसे तो मैं लॉन्ग पोजीशन लेता, लेकिन मुझे बैटिंग तो बॉन्ड्स पे करना, तो बॉन्ड्स पे मुझे शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा। This is most important and confusing, यही कंफ्यूजिंग है। तो इंटरेस्ट रेट के बढ़ने से हम सेल करेंगे future, interest rate future sell करेंगे, ठीक है, ठीक है सर। तो ये दो बातें हैं जो आपको इंटरेस्ट रेट, अ, I R R M में देखना है। इसके अलावा क्या था, स्वैप, और स्वैप में क्या था, एक plain vanilla swap. Sir plain vanilla में होता क्या है, कुछ नहीं यार, अगर हमको ऐसा लग रहा है कि लाइबोर बढ़ने वाला है, लाइबोर मतलब फ्लोटिंग रेट, अगर फ्लोटिंग रेट बढ़ने वाला है तो हम दूसरी बैंक के साथ या एफ आर ए बैंक के साथ हम एक स्वैप डील कर सकते हैं, जिसमें हम ये बोल सकते हैं हमको लग रहा है कि लाइबोर एट परसेंट से बढ़ेगा, तो हम कहेंगे कि चलो आपको हम फिक्स देंगे मान लो आठ परसेंट, और लाइबोर क्योंकि आठ परसेंट से बढ़ेगा तो यार अगर मान लो ये हो गया टेन परसेंट, तो जो डिफरेंस है वो बी लिमिटेड हमको दे देंगे कितना परसेंट, दो परसेंट, नोशनल प्रिंसिपल वो होगा, ठीक है। स्वैप में और एफ आर ए में डिफरेंस, सर यही एफ आर ए जैसा ही तो है, एफ आर ए जैसा ही है, बस स्वैप में और एफ आर ए में एक अंतर है। एफ आर ए का सेटलमेंट होता है प्रेजेंट वैल्यू पे और स्वैप का जो सेटलमेंट होता है वो लास्ट में। ऐसे एक टॉपिक था overnight index swap. Sir overnight index swap क्या होता है? कुछ नहीं बेटे, जैसे प्लेन वनीला स्वैप होता है ना, वैसे ही ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। ओके, बस एक बात विशेष ध्यान रखना कि ये माइबोर पर होता है और डेली कंपाउंडिंग होता है, डेली कंपाउंडिंग। ओके सर, इसके लिए टेबल बनाना पड़ता है, बस यहाँ माइबोर पे होता, फिक्स तो फिक्स रहेगा, यहाँ माइबोर होगा, और माइबोर से पाँच छः दिन का ना हमको वो निकालना होता कि टोटल कितना हो रहा है विथ इंटरेस्ट, विथ इंटरेस्ट का अमाउंट निकालते। बस याद रखने वाली चीज़ है, याद आ जाएगा आपको, याद रखने वाली चीज़ है। अगर बीच में सैटरडे आता है तो आपको दो दिन का इंटरेस्ट लेना होता है, क्योंकि संडे की छुट्टी होती है, तो मंडे को दो दिन का नहीं लोगे, सैटरडे को ही दो दिन का इंटरेस्ट लेना।
ठीक है सर, देख लेंगे। टू पार्टी स्वैप, इसमें ए लिमिटेड बी लिमिटेड होता है, एक का फिक्स होता है, किसी को फिक्स में एब्सोल्यूट एडवांटेज और कंपैरेटिव एडवांटेज वाला क्वेश्चन, ठीक है, उसको यहाँ फॉर्मूला है ही नहीं है यार, तो क्यों डिस्कशन करूं मैं। ठीक है सर, आगे चले। इसमें और क्या इंपॉर्टेंट है, अगर और देखोगे तो लास्ट वाला जो पार्ट है वो है कैप कॉलर फ्लोर। सर ये कैप कॉलर फ्लोर क्या है? ऑप्शन है। कैप का मतलब कॉल ऑप्शन, और कॉल ऑप्शन कब खरीदते हैं सर? जब हमको ऐसा लगता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के बढ़ने का डर क्यों होता है? क्योंकि हम बोरोइंग करने वाले थे। It means जब भी आप बोरो करते हो तो आपको टेंशन रहता है कि कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, इसलिए आप कैप खरीदते हो। और इसमें भी मान लो आठ परसेंट पे आपने कैप खरीदा, एट परसेंट पे, और एक्चुअल में लाइबोर हो गया नौ परसेंट, तो डिफरेंस आपको मिलेगा। और अगर सर मान लो, अ, एक्चुअल में हो गया सेवन परसेंट तो, तो फिर कैप लैप्स हो जाएगा, कॉल ऑप्शन जैसा। ओके, इसमें भी प्रीमियम देना होता। फ्लोर का मतलब पुट ऑप्शन, मतलब सर जब हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, यस, जब हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमें डर है कि कहीं रेट कम ना हो जाए, इसलिए हम फ्लोर खरीदते हैं। ठीक है सर, तो याद रखना कैप खरीद कब खरीद रहा है, फ्लोर कब खरीद रहा है, ये आपको एक होता है कॉलर स्ट्रेटजी। सर कॉलर क्या होता है? कॉलर में मालूम है आप कैप खरीदते हो, ठीक है सर, जबकि आपको मालूम है कैप क्यों खरीद रहे हो सर, रेट बढ़ रहा है, तो एक काम करो ना, जब कैप खरीद रहे हो तो प्रीमियम देना पड़ेगा, तो उस प्रीमियम की रिकवरी के लिए आप फ्लोर सेल कर देते हो, क्योंकि रेट बढ़ेगा ना यार। अगर फ्लोर सेल किया तो सामने वाला कब एक्सरसाइज करेगा, जब रेट गिरेगा, आप जानते हो गिरेगा ही नहीं। तो एक स्ट्रेटजी है जिसमें आप कैप खरीदते हो और फ्लोर, ठीक है। तो यही था इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। इसमें फॉर्मूले है नहीं है तो मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकता। अब अगले टॉपिक पे चलते क्योंकि टाइम कम है आपके पास। ठीक है सर, चलो अब बात करते हैं फॉरेक्स की। बहुत छोटा-छोटा लिखा है तो हो सकता है आपको तकलीफ हो देखने में, बट बड़ा टॉपिक है, टाइम लगेगा। फॉर्मूले बहुत कम है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लेकर चल रहा हूँ, तो थोड़ा सा बड़ा कर दूँ तो हो सकता है शायद आपको थोड़ा क्लीन दिखे। तो बात करते हैं बेसिक्स के। फॉरेक्स में क्या-क्या पढ़ना है, सीक्वेंस में चल रहा हूँ सर। बेसिक्स में, बेसिक्स में मैंने आपको सिखाया था रेट कन्वर्ट कैसे करते हैं, बिड आस्क रेट, क्रॉस रेट्स, ये सब। तो एक बार बेसिक रिवीजन कर ले, हालांकि सर रिवीजन फॉर्मूले कुछ है नहीं, पर बेसिक्स एक बार रिवीजन कर ले। तो बेसिक्स में सबसे मुद्दे की बात है, धीरे-धीरे बात करते हैं, टाइम लगेगा इसमें, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप एक मिनट में ख़त्म कर। एक तो ये हो सकता है यहाँ रुपीस पर डॉलर दिया सत्तर रुपये।
रुपीस पर डॉलर दिया सेवेंटी, तो बताओ एक हज़ार डॉलर के लिए कितना रुपया खर्च करना पड़ेगा। तो मैंने एक बात बताया था, जिसका रेट दिया है सर डॉलर का दिया है, ओके, और करेंसी डॉलर ही तो मल्टीप्लाई कर दे। हाँ सर, डॉलर का रेट दिया डॉलर ही तो, तो सीधा सीधा सर मल्टीप्लाई हो जाएगा सत्तर। और यहाँ देखो, यहाँ रेट किसका दिया, बेस करेंसी रुपीस, और ये दिया है डॉलर, तो फिर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, मेरे ख्याल से आपको दिख रहा होगा, प्लीज़ मैनेज करना पड़ेगा। तो ठीक है सर, एक नियम तो हमको पता है कन्वर्जन में, प्लीज़ इसी में गलती हो रही है बच्चों से, सब कुछ आता है, कॉन्सेप्ट आता, सब कुछ आता, बस डिवाइड और मल्टीप्लाई में जल्दबाजी में गलती हो जाती है, इसको ध्यान से करके आना। ठीक है सर, तो एक नियम याद रख लेना, डॉलर का रेट दिया डॉलर ही दिया तो मल्टीप्लाई कर देना, डॉलर रुपी डॉलर दिया पर रुपीस का रेट दिया तो डिवाइड, मतलब जिसका रेट दिया वही होना चाहिए। ठीक। दूसरा बिड आस्क रेट, इसमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन, कंफ्यूजन नंबर टू, बिड और आस्क रेट बच्चा नहीं पहचानता है। तो मैंने एक नियम बताया था आपको कि जिसका रेट दिया है बैंक उस करेंसी को क्या कर रहा है, बेच रहा है कि खरीद रहा है। ठीक है सर, सपोज डॉलर दिया है, डॉलर का रेट, और हमको बाई का मतलब हमको डॉलर खरीदना है, सर डॉलर का ही रेट दिया है और मैं बैंक नहीं हूँ, मैं कस्टमर हूँ, मुझे डॉलर खरीदना है, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा सर, और बेचेगा तो ज़्यादा में बेचेगा, तो आस्क रेट। ठीक, रेट किसका दिया है, डॉलर का, और मुझे येन खरीदना, अब इंपॉर्टेंट है, रेट दिया है डॉलर का और येन खरीद, मतलब मुझे येन खरीदना, मतलब सर बैंक क्या करेगा, येन बेचेगा। आपको येन के विषय में नहीं सोचना, आपको डॉलर के विषय में। फिर आपको थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा दिक्कत होता, दिक्कत सभी को होता है। ठीक है सर, ओके, रेट दिया है डॉलर का, यस, और येन खरीदना है, मतलब आपको येन चाहिए, आप बैंक को क्या दोगे, डॉलर दोगे, इसका मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा तो फिर ये वाला रेट आएगा। इसको मैनेज कर लेना, जितना भी मैंने प्रैक्टिस करवाया हूँ सफिशिएंट। ठीक है सर, ये आप अपने हिसाब से सोच लेना, सबका सोचने का तरीका अलग-अलग हो सकता है। ओके सर, अब बात करते हैं cross rate. Cross rate, cross rate में क्या करना है सर, ये चीज़ें जो बेसिक चीज़ें वो क्यों समझा रहे हो, क्योंकि बेसिक्स में ही गलती होती है। ठीक है सर, क्रॉस रेट में क्या समझना, देखो रुपीस पर डॉलर दिया और पाउंड, सॉरी डॉलर पर पाउंड दिया, मांग क्या रहा है रुपीस पर डॉलर। तो मैंने क्या समझाया था क्रॉस रेट में, मैंने आपसे ये समझाया था रुपीस ऊपर रुपीस है, क्या रुपीस पर डॉलर दिया है, यस, तो सीधा लिख देना, सीधा। ओके सर, यहाँ क्या दिया पाउंड, क्या नीचे पाउंड है तो भी सीधा लिख देना 1.50।
सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर से कोशिश करते हैं, सर ऊपर रुपीस दिया है और रुपीस ही ऊपर दिया है तो सीधा 90 लिख देना इंटू, अब नीचे आना चाहिए डॉलर, पर डॉलर तो ऊपर दिया तो फिर वन से डिवाइड हो जाएगा वन। इस तरह से मैंने आपको सिखाया है, याद आ गया होगा क्रॉस रेट। हाँ सर याद आ गया, ठीक है सर हो जाएगा, ओके। अगले इस पे चलते हैं, cross rate with bid ask. ठीक है, मैं सिर्फ याद दिला रहा हूँ, मैं समझा नहीं रहा हूँ। सर इसमें क्या होता था, इसमें सुनना ध्यान से सर, आप फॉर्मूला नहीं बता सकते, मैं फॉर्मूला नहीं बता सकता, मुझे इन एग्जाम्पल से ही समझाना पड़ेगा। Sir rupees per dollar, dollar per pound, अब हमको क्रॉस रेट निकालना है, तो सोचो मुझे ऊपर रुपीस चाहिए, यस, क्या रुपीस ऊपर ही दिया है, यस, तो सीधा पहले बिड रेट अलग से निकालते हैं, तो सर सीधा लिखेंगे सेवेंटी पॉइंट टू फाइव, ठीक है, वन से डिवाइड करने की ज़रूरत ही नहीं है। और सर नीचे पाउंड है और नीचे पाउंड इसमें भी दिया है रेट में, तो सीधा उठाकर लिख देंगे वन पॉइंट फाइव जीरो। ये कौन सा रेट आ जाएगा, बिड। ऐसे ही आस्क का भी कर लोगे। जब वन से डिवाइड करना पड़ता ना तब दिक्कत है। मतलब अब ध्यान से देखना, मुझे चाहिए डॉलर पर पाउंड, तो सर सबसे पहले डॉलर ढूंढेंगे, ढूंढो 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 ढूंढो, डॉलर सर डॉलर दिया तो है पर ऊपर नहीं दिया, नीचे दिया, तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। और मैंने कहा मुझे क्या निकालना है, बिड, बिड रेट, तो मुझे वन से डिवाइड करना पड़ेगा और वन से जब भी डिवाइड करूंगा तो फिर ये रेट नहीं लूंगा, फिर ये वाला ले लूंगा seventy one point seven into, तो नीचे पाउंड है और पाउंड ही दिया हुआ है तो सीधा उठाकर लिख दूंगा नाइन्टी पॉइंट फोर। ठीक है सर, लॉजिक क्या, लॉजिक करवा चुका हूँ जितना करवाना था, अभी लॉजिक का टाइम नहीं बचा, अभी ट्रिक का टाइम बचा। वो ट्रिक मैंने आपको पहले सिखा चुका हूँ, जो पहली बार सीख रहा है प्लीज मत देखना, जिसको ऐसा लग रहा है हम पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मत देखना, नहीं आएगा समझ में। ओके सर, ठीक है सर, तो ये बेसिक चीज़ें मैंने आपको समझाया। इसके बाद ये बेसिक चीज़ें किया, इसमें कुछ फॉरवर्ड कवर के क्वेश्चन किए, फॉरवर्ड कवर सिंपल है। उसके बाद आया था ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज। ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज में होता क्या था सर, ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज में इस तरह से क्वेश्चन होता था और बोलता था आपके पास है एक लाख रुपए, इंडिया का रेट दिया रहता, यूएस का और यूके का, और आर्बिट्रेज निकालो। तो इसमें हमने लोगों ने क्या किया था यार, अगर हमारे पास रुपीस है, हमारे पास करेंसी देगा वो, जो करेंसी अवेलेबल है हमको कभी भी उस करेंसी से स्टार्ट करना है, ठीक है। It means rupee से स्टार्ट होगा और रुपीस से ही पे ही खत्म होगा। मतलब सर रुपीज से, अब देखो रुपीस से कहाँ जा सकते हो डॉलर, डॉलर से कहाँ जा सकते हो पाउंड, और पाउंड से कहाँ जा सकते हो वापस रुपीस। या फिर और दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा ये हो सकता है सर रुपीस से कहाँ चले जाओ, रुपीस से पाउंड, और पाउंड से डॉलर, और डॉलर से वापस रुपीस। किसी एक में गेन आएगा।
किसी एक में गेन आएगा। कैलकुलेटर से करके देख लेना, अगर किसी में लॉस आया तो अपोजिट वाला ले लेना और गेन आया तो फिर वही वाला ले लेना। सिंपल सी बात है, एक बार कैलकुलेटर से करना पड़ेगा। सर इसका रूट पता नहीं कर सकते, कर सकते क्रॉस रेट की मदद से, पर जरूरत नहीं है, इंस्टीट्यूट नहीं करता है तो सीधा काम कर देना। हालाँकि मैंने सिखा रखा कि कैसे पता लगाया जा सकता है रूट, टाइम पास मत करो, trial and error method calculator से चेक करो, जिसमें गेन आया वो प्रोसेस दिखा दीजिए, बात खत्म। हमें नंबर से मतलब है अगर आता है ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज। ठीक है सर। उसके बाद हमने क्या किया था, फॉरवर्ड कवर। फॉरवर्ड कवर के जो क्वेश्चन आते हैं ना, उसमें दिया क्या रहता है सुनो, उसमें एक तो भाई साहब स्पॉट रेट दे देता है, और क्या दे देता है, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट दे देता है, और दे देता है फॉरवर्ड रेट। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोई भी क्वेश्चन हो, और उसमें क्या पूछता है, उसमें ये पूछता है कि यार एक्सपेक्टेड लॉस बताइए, एक्सपेक्टेड लॉस। तो जब भी एक्सपेक्टेड लॉस बोलेगा तो आप कंपैरिजन करोगे स्पॉट रेट और एस्टिमेटेड स्पॉट रेट, ठीक, ओके सर। फिर क्या पूछेगा कि फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। वो इस पर डिपेंड करता है कि एस्टिमेटेड रेट और फॉरवर्ड रेट के से हमें फायदा हो रहा है कि लॉस हो रहा है, ठीक, ये तो आप समझदार हो। और तीसरे नंबर पे क्या पूछेगा कि यार अगर आप फॉरवर्ड कवर चलो करते हो तो बताओ आपको कितना जो लॉस होने वाला था कितना बचा लोगे, तो फिर यार हमको इन दोनों के बीच का कंपैरिजन, बस आपको याद, एक्सपेक्टेड लॉस पूछेगा तो स्पॉट रेट और एस्टिमेटेड स्पॉट, और सेविंग इन लॉस पूछेगा तो spot rate and forward rate. अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो क्या होता, अगर नहीं करते तो क्या होता। If hedging is not done, नाम सुना होगा क्वेश्चन, ठीक है सर, याद आ रहा है ये भी। इसके अलावा और क्या चीज है फॉरवर्ड कवर में आपसे और क्या पूछ सकता है सर, हमसे क्या पूछेगा, और एक चीज पूछ सकता है, और वो पूछ, जरूरत पड़ती है प्रीमियम या डिस्काउंट, फॉरवर्ड प्रीमियम या डिस्काउंट, मतलब यार करेंसी महँगी हो रही कि सस्ती हो। तो फॉर्मूला सिंपल था, F minus S divided by S. Important क्या है, अगर डॉलर का रेट दिया है और डॉलर का ही प्रीमियम या डिस्काउंट पूछा है तो सीधा लगा लेना, पर डॉलर का रेट दिया पर रुपीज में पूछ रहा, रुपीज में पूछ रहा है तो इंपॉर्टेंट है कि फॉर्मूला हम S minus F divided by F कर लेते हैं, ये आपको पता है अच्छे से। हाँ, और मैंने इसका डेरिवेशन भी आपको समझा। इसके अलावा और क्या आ सकता सर, कभी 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 स्पॉट रेट दे देता है और स्वैप पॉइंट्स देता है और फॉरवर्ड रेट नहीं देता, बोलता फॉरवर्ड रेट निकालो। तो स्वैप पॉइंट्स के विषय में पता, असेंडिंग ऑर्डर में होगा तो क्या हो जाएगा प्लस, और डिसेंडिंग ऑर्डर में होगा तो क्या हो जाएगा माइनस। सिंपल है।
ठीक है सर। और इसके अलावा और एक चीज़ आती है, मालूम है क्या चीज़ आती है सर? इसके अलावा और एक चीज़ ये आती है कि, अ, बैंक का इंटर बैंक रेट्स दे देता है और बोलता है यार मार्जिन दे देगा और कहेगा कस्टमर रेट निकालो। तो एक बात याद रखना कि बेचेंगे तो और महंगे में बेचेंगे, मतलब सर आस्क में मार्जिन आस्क रेट में प्लस होता है और खरीदेंगे तो और सस्ते में, और बिट से मार्जिन माइनस होता है। ठीक है सर, आगे चले। एक टॉपिक और है कवर डील। कवर डील में होता क्या? कवर डील में होता क्या था? कवर डील में होता ये था कि यार आपने कस्टमर को बेच दिया डॉलर, ठीक है, बेच दिया, पर उसकी डिलीवरी आपको दो दिन बाद देना होता है। तो आप क्या करते हो, जो आपने डील कर लिया उसको कहीं ना कहीं से कवर करते हो, किसी दूसरी बैंक से खरीदते हो, तो उस डील पे आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी होता है, अल्टीमेटली आपको क्रॉस रेट ही निकालना पड़ता। तो ये एक चीज़ है, बाकी और कुछ नहीं था इसमें। तो मेरे ख्याल से इसमें आपको बिना क्वेश्चन के समझाना कोई फॉर्मूला है नहीं है बच्चों का। मैं ये क्या करवा रहा हूँ, मैं चार्ट्स करवा रहा था कि यार फॉर्मूला आपको करवा दूं, पर फॉर्मूला हो नहीं सकता। ठीक है सर, तो बस बैंक कवर करता है दूसरी बैंक से और आपको गेन और लॉस निकाल। अब एक्सचेंज रेट निकालने के दो तरीके थे, एक है आईआरपी और एक है purchasing power parity. IRP purchasing power parity, हाँ सर याद है, इक्वेशन आपको याद है, F divided by S one plus R one plus R. बस सर यहाँ one plus R one plus R किसका रहेगा, ऊपर किसका रेट रहेगा? तो मैंने बोला कि अगर फॉरवर्ड रेट या स्पॉट रेट डॉलर में है, याद रखना फॉरवर्ड डॉलर में आएगा तो स्पॉट भी डॉलर में आएगा, तो यहाँ डॉलर का ही रेट आएगा, रेट का मतलब इंटरेस्ट रेट, और अगर ये रुपीज में है तो ऊपर रुपीज का रेट आएगा। ठीक है सर, आईआरपी बोलता क्या है बेटे, वो सब थियोरेटिकल मैं नहीं करवाने जा, जा रहा हूँ कि यार एक्सचेंज रेट डिपेंड करता है, ये बहुत सारे। सेम परचेसिंग पावर पैरिटी का इक्वेशन है, फॉरेक्स से थियोरी नहीं आता है, सेम है परचेसिंग पावर पैरिटी का, बस यहाँ इन्फ्लेशन का रेट लिया जाता है और वही सेम सिचुएशन, अगर ये डॉलर में है तो ऊपर डॉलर का रेट है, ठीक, इन्फ्लेशन रेट है। अब इसी में आईआरपी में एक टॉपिक आता है कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज। और कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज में क्वेश्चन कैसे होते, कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज में क्वेश्चन कैसे होते? तो देखो आपको क्या दे देगा, स्पॉट रेट दे देगा और आपको फॉरवर्ड रेट भी दे देगा, आपको इंटरेस्ट रेट दे देगा रुपया का भी और डॉलर का भी, और बताएगा कि आप साठ लाख रुपए भी बोरो कर सकते हो या एक लाख डॉलर भी बोरो कर सकते हो। क्या आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है?
इसमें करना क्या होता, एक जगह से बोरो करना होता और दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करना। पर सवाल बस इतना होता है कि यार बोरो इंडिया से करे कि बोरो यूएस से करे। और सर इसमें हम ट्रायल एंड एरर से कर सकते नहीं कर सकते, इसमें हमको रूट पता करना पड़ेगा। और इसमें रूट पता करने का तरीका क्या था, मैंने कहा यार ये वाला इक्वेशन यूज करो, ये वाला इक्वेशन, मतलब सर 61.50 डिवाइडेड बाय 60 कर लो और ऊपर रुपया का रेट आएगा 1.12 डिवाइडेड बाय 1.08 कर लो, ठीक है। और यहाँ मैं क्या निकाल रहा हूँ सर, मैं निकाल रहा हूँ प्रीमियम इन डॉलर। रूट कैसे पता करते थे, premium in dollar, dollar premium पे है तो हमको क्या लगता है कि यार डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए, जबकि रेट ऑफ इंटरेस्ट को देखकर ऐसा लगता है कि यार इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये आता है, इसको बोलते हैं इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। अब इसमें से कौन सा ज्यादा है सर, इधर का ज्यादा निकला मान लो प्रीमियम इन डॉलर, इधर का ज्यादा इससे, तो डॉलर में इन्वेस्ट करो, पर इधर का ज्यादा निकलता तो फिर इंडिया में इन्वेस्ट करो। That's it. India में इन्वेस्ट करो मतलब डॉलर से बोरो करो, 100% आर्बिट्रेज है, प्रीमियम इन डॉलर और इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। ठीक है, आगे चले। फिर आगे बात करेंसी एक्सपोजर की। दिख रहा है तो ठीक, नहीं दिख रहा है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, सुनते जाइए बस। मान लो कि ये ऑडियो है। सर करेंसी एक्सपोजर में क्या होता था, फॉरेन करेंसी एक्सपोजर, इसमें फॉरेन करेंसी एक्सपोजर में आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो ना, हाँ, तो दिक्कत क्या थी कि यार, अ, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो और जिसका पेमेंट हमें पेबल या रिसीवेबल है आज नहीं आज से कुछ, तो यार उससे कैसे बचा जा सकता, उसमें उसको हैच कैसे कर सकते थे? Leading and laggings, leading, leading and laggings में कुछ नहीं है भाई, कोई फॉर्मूला नहीं है, सिंपल कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस को यूज करो, आंसर नहीं, इसमें कोई फॉर्मूला नहीं और कुछ याद करवाने वाली चीज भी नहीं है, क्वेश्चन में ही बनाकर दे देता है, तो इसका क्या रिवीजन करोगे, रिवीजन भी मत करना, मैं तो आपसे ही बोल रहा हूँ। दूसरी बात आती मनी मार्केट कवर, इसमें कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी। मनी मार्केट कवर में स्पेशली कहाँ कंफ्यूजन होता है मैं वो डिस्कस कर कि यार हमको, हमको सामने वाले को पेमेंट करना है डॉलर में, सुनना ध्यान से, डॉलर में पेमेंट, यस, अगर डॉलर में पेमेंट करना है तो सामने वाले से हम बोल रहे हैं कि डॉलर अभी ले लीजिए, सामने वाला तैयार नहीं है, तो फिर क्या किया जाए? तो फिर क्योंकि उसको पेमेंट करना है, वो ले नहीं रहा, तो हम वहां की बैंक में जमा कर देंगे, ये तो बात है। मतलब सर लायबिलिटी है तो एसेट क्रिएट करेंगे, मतलब इन्वेस्टमेंट।
अगर सामने वाले से लेना है, सामने वाले से लेना है मतलब सर एसेट है, अब सामने वाले से कह रहे अभी दे दो, वो बोलता मैं अभी नहीं दूँगा, तो हम वहाँ की बैंक से ले लेंगे, मतलब हम लायबिलिटी क्रिएट करेंगे। इंपॉर्टेंट, ये मैंने आपको करवा चुका हूँ, ये आता है काम कि लायबिलिटी की एसेट क्रिएट करना है, ठीक है। ओके सर, लायबिलिटी है तो एसेट क्रिएट करेंगे, एसेट है तो लायबिलिटी क्रिएट, ठीक है सर। करेंसी फ्यूचर में क्या होता है? करेंसी फ्यूचर में ऐसा है कि आपने, अब ध्यान से समझना, आपने इंपोर्ट किया है करेंसी फ्यूचर का, या पिछले अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया था ये, ओके, आपने इंपोर्ट किया है तो आपको लग रहा है कि डॉलर आपको पेबल है, कहीं डॉलर बढ़ ना जाए, डॉलर बढ़ ना जाए तो क्या किया जाए, चलो स्टॉक एक्सचेंज और वहाँ लॉन्ग पोजीशन ले लेते डॉलर में, that's it. पर प्रॉब्लम कब होती है, जब रेट उल्टा दिया रहता और अधिकतर उल्टे ही रेट दिए रहते, तब आपको ना उल्टा रेट दिया मतलब जो बैटिंग करना वो डॉलर में करना ही नहीं है, वो तो रुपीज में करना है, फिर दिक्कत, फिर सोचना पड़ेगा यार डॉलर देना है तो डॉलर के बढ़ने का डर मतलब रुपया के गिरने का डर, तो हम सेल करेंगे, सेल फ्यूचर या शॉर्ट पोजीशन लेंगे रुपया। यही कंफ्यूजन हो सकता है, इसके अलावा और कहीं का। ऐसी ऑप्शन में बस इसमें एक बात ध्यान देना, इसमें नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालने के लिए आते हैं, जो फ्रैक्शन आएगा ना उसको राउंडेड ऑफ कर लेना, जो भी क्लोजर है, समझ रहे हो ना, ठीक। ऐसी करेंसी ऑप्शन होता है सर, करेंसी ऑप्शन में क्या होता है, करेंसी ऑप्शन में कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन। अगर हमको ऐसा लग रहा कि करेंसी का रेट बढ़ने वाला है तो हम कॉल ऑप्शन खरीद लेते हैं, अगर ऐसा लगता करेंसी का रेट गिरने वाला है तो हम पुट ऑप्शन खरीद लेते हैं, ठीक है। बस इसमें दिक्कत क्या होती है, उल्टा दिया है तो फिर आपको उल्टा सोचना पड़ेगा, मतलब डॉलर पेबल है पर रुपीस का रेट दिया है, डॉलर पेबल है, पेबल है मतलब डॉलर बढ़ने वाला तो कॉल, पर रुपीस का रेट दिया तो पुट, यहाँ पर ध्यान रखना। दूसरी बात ध्यान रखने वाली, प्रीमियम भी देना होता है इसमें, और प्रीमियम एडवांस में देना होता है। और मान लो प्रीमियम हम इंडिया के रहने वाले, वैसे प्रीमियम तो हमको रुपया में जमा करना है, पर उल्टा दिया रहता है कि यार प्रीमियम डॉलर में निकलता तो उसको स्पॉट रेट से कन्वर्ट करना, क्वेश्चन याद आ रहा होगा। उसके अलावा नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट फ्रैक्शन में आते हैं, मान लो 10.37 कॉन्ट्रैक्ट आए तो ये जो बच्चा, इसके लिए तो आप ऑप्शन हेजिंग करोगे, जो बचे हुए के लिए है ना आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करो, इसको आप राउंडेड ऑफ नहीं कर सकते। हे भगवान, याद आ रहा है कि नहीं वो मैंने, ठीक है सर। ऐसे ही आगे हम कैंसिलेशन, सर कैंसिलेशन में क्या होता है, कैंसिलेशन में कुछ नहीं है भाई, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हैं। अगर बैंक ने, बैंक के एंगल से सोचना है यहाँ, बैंक ने आपसे डॉलर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा और आप आए कैंसिल करने, तो वो डॉलर सेल कर देगा, खरीदेगा झूठ मूठ में और वापस आपको सेल कर देगा। मतलब आपको अपोजिट पोजीशन लेना होगा और सबसे इंपॉर्टेंट रेट, दोनों ही रेट एक ही डेट के चाहिए। बात समझ में आ नहीं? अगर 30 अप्रैल का आपका, अ, इस बाइंग रेट है तो 30 ही अप्रैल का आपका सेलिंग रेट, और जो भी कैंसिलेशन है वो बैंक वसूल कर। तो अपोजिट पोजीशन लेना होता है, रेट जो है वो सेम डेट के चाहिए। ठीक है। हाँ, अर्ली डिलीवरी और ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में दो चीजें पिक्चर में आती है, एक स्वैप लॉस और एक इंटरेस्ट ऑन आउटले या इनफ्लो ऑफ फंड। अगर अर्ली डिलीवरी है, अर्ली डिलीवरी, तो अगर स्वैप लॉस हो रहा है बैंक को, स्वैप लॉस क्या होता है ये नहीं समझाया जा सकता है। अगर स्वैप लॉस हो रहा है तो उसमें हम बैंक को देंगे, पर स्वैप गेन हो रहा है तो बैंक हमको देगा। ऐसे इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो या इनफ्लो ऑफ फंड, अगर आउटफ्लो है बैंक का तो उस पर इंटरेस्ट हम देंगे, अगर इनफ्लो है तो बैंक हमको देगा। लेकिन अगर आपका ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है तो सिर्फ बैंक हमसे वसूल कर सकता है, हमको पे नहीं करेगा बैंक। बस इतना याद रखना, बाकी और करेंसी अकाउंट समझाया नहीं जा सकता, नोस्ट्रो अकाउंट ही आता है तो नोस्ट्रो अकाउंट चल के इसमें दो चीजें बनाई जाती है, एक नोस्ट्रो अकाउंट और एक पोजीशन। बस इसमें याद रखना कि फॉरवर्ड इस फॉरवर्ड हो गया, फॉरवर्ड सेल फॉरवर्ड, ये कभी भी इसका कैश पोजीशन में नोस्ट्रो अकाउंट में फर्क नहीं पड़ेगा, इफेक्ट नहीं आता, सिर्फ पोजीशन लॉन्ग पोजीशन या शॉर्ट पोजीशन पे इफेक्ट आता है। बाकी तो जब तक क्वेश्चन नहीं देखोगे तब तक बात समझ में आएगी नहीं। ठीक है सर, इसके बाद क्या था फॉरेक्स में? Currency of borrowing. Currency of borrowing में था क्या सर? करेंसी ऑफ बोरोइंग में था कि हमको जब भी पैसों की जरूरत है, फंडिंग चाहिए, तो पैसा इंडिया से ले सकते। कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, कोई फॉर्मूला है नहीं इसमें। पैसा इंडिया से ले सकते कि यूएस से ले सकते कि कहाँ से ले सकते, और इसमें कोई फॉर्मूला नहीं, आपको कन्वर्ट करके देखना पड़ेगा। कैसे डिसाइड करोगे कि कैश आउटफ्लो, अगर इंडिया से लेते तो कैश आउटफ्लो कितना जाएगा, यूएस से लेते हैं तो cash outflow with interest dollar payment करना पड़ेगा ना यार, तो उस रेट पे कन्वर्ट करके फॉरवर्ड रेट से कितना कैश आउटफ्लो जाएगा, कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन होगा, जहां कॉस्ट कम पड़ेगा। ऐसे करेंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या होता है, इसका क्वेश्चन आ चुका है पिछले अटेम्प्ट में, करेंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट का क्वेश्चन आया। सिंपल सी समझ ही गए हो कि यार कहाँ इन्वेस्ट करना है, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है। इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट एक टॉपिक है, इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट।
फिर उसमें क्या होता? International cash management. International cash management में स्पेशली ये होता था कि यार आपकी होल्डिंग कंपनी है, ठीक है, और आपकी दो तीन सब्सिडरी है, तो एक तो ये है कि सबका अपना अपना सरप्लस हो सकता है, तो भाई आप अपनी जगह इन्वेस्टमेंट करो, आप अपनी जगह, मैं अपनी जगह इन्वेस्टमेंट करता, और लास्ट में सब जो होल्डिंग कंपनी है, जो मेन कंपनी है, सबको मर्ज करेंगे और देखेंगे कितना हमारा, मतलब होल्डिंग कंपनी जहाँ की है उस करेंसी में लास्ट में कन्वर्ट करेंगे और देखेंगे कितना पैसा हो जाता है टोटल मिला। दूसरा सेंट्रलाइज क्या होता है कि मैं आपसे भी ले लूं, एक काम, आपके पास सरप्लस है ना, आप अपना इन्वेस्टमेंट मत करो, आप मुझे दे दो और आप भी मुझे दे दो, और उसको स्पॉट रेट से ही कन्वर्ट करके हमारे बैंक में जमा करेंगे और देखेंगे लास्ट, और जिसमें ज़्यादा पैसा आएगा वो ज़्यादा अच्छा। ठीक, ओके सर। करेंसी स्वैप समझाया नहीं जा सकता, पर ड्रिल डिप इनकॉर्पोरेशन वाला एक क्वेश्चन है, प्लीज देखकर चले जाना उसको, ड्रिल डिप इनकॉर्पोरेशन। और ट्रांजैक्शन एक्सपोजर भी समझाया नहीं जा सकता यहाँ पर। आपको एक बात समझ, एक होता है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, हाँ सर, रेट फ्लक्चुएशन की वजह से, यस, करेंसी फ्लक्चुएशन की वजह से। एक होता है इकोनॉमिक एक्सपोजर, का ही नाम है ऑपरेटिंग एक्सपोजर, और वो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड याद आ गया होगा, एक ही क्वेश्चन है ओमेगा इनकॉर्पोरेशन का, प्लीज वो क्वेश्चन देखकर चले जाना। It mean sir इसका भी एक ही क्वेश्चन है, इसका भी एक ही क्वेश्चन है, और पिछले अटेम्प्ट में जिसका एक एक क्वेश्चन है आईसीएआई ने वही वही क्वेश्चन उठा कर दिया, तो सावधान हो जाना। ठीक है सर, बस और कुछ नहीं करना कि कुछ नहीं करना। अगर मैं सी, सिंपल सी बात बोलूं तो फॉरेक्स में फॉर्मूला जैसा कुछ है नहीं कि मैं फॉर्मूला चार्ट बना दूं और डिस्कस कर दूं। ठीक है जी, चले अगले टॉपिक पे। यस सर, सर अगला टॉपिक कौन? International financial management. International financial management ultimately forex का ही पार्ट, और इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में इस अटेम्प्ट की एमटीपी में एक क्वेश्चन डाला हुआ है, नहीं। ठीक है सर, तो इसमें आता क्या, दो ही चीज है, एक आएगा कि बताइए फॉरेन में प्रोजेक्ट करे कि नहीं करे, और एक जीडीआर और एडीआर वाला क्वेश्चन, दो ही तो चीजें हैं इसमें। अब सर फॉरेन में प्रोजेक्ट करे कि नहीं करे, इसमें होता क्या, इसमें दो अप्रोच होती थी, एक होती थी होम करेंसी और एक होती थी डोमेस्टिक। होम करेंसी में क्या, मैंने यूएस में पैसा लगाया है डॉलर में, तो पैसा जो आएगा वो डॉलर्स में ही तो आएगा, तो वो जो डॉलर्स में पैसा आएगा उसको मैं फॉरवर्ड रेट से, फॉरवर्ड रेट कैसे निकालेंगे, आईआरपी या परचेसिंग पावर पैरिटी कुछ भी यूज करके दिया रहेगा क्वेश्चन में, तो उसको मैं होम करेंसी में कन्वर्ट करूँगा, ठीक है, और उसको डिस्काउंटिंग करूँगा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न से, और एनपीवी निकालूँगा, एनपीवी पॉजिटिव तो एक्स। दूसरा क्या तरीका हुआ, वो जो डॉलर में कैश इनफ्लो है उसको डॉलर में ही रहने दीजिए, बस हमारे यहाँ के डिस्काउंटिंग रेट जो भी होगा रिक्वायर्ड उसको मैं कन्वर्ट करूँगा यूएस के डिस्काउंटिंग रेट में। मतलब सर हमारे यहाँ का रिस्क प्रीमियम हटाऊँगा और वहाँ का रिस्क प्रीमियम ऐड कर दूँगा। मतलब, मतलब सिंपल सी बात है, हमारे यहाँ का इन्फ्लेशन हटा दूँगा और वहाँ का इन्फ्लेशन ऐड कर दूँगा, ठीक है। मतलब सर रुपया का इन्फ्लेशन हटाएँगे और यूएस का इन्फ्लेशन ऐड कर देंगे, बस और कुछ नहीं कर, ठीक। तो दो अप्रोच है, बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं पर वो क्वेश्चंस है। ओके, दूसरा क्या आता है कॉन्सेप्ट जीडीआर एडीआर वाला। सर जीडीआर एडीआर में होता क्या था, इसमें होता है क्या था कि आपको फॉरेन से फंडिंग पैसा उठाना है, ओके यूएस से, यूएस की बात कर रहा हूँ, यूएस से पैसा उठाना है। अब यूएस से पैसा उठाना है तो यार हमको वहाँ शेयर्स तो इश्यू नहीं करते, वहाँ जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा। रफली बात कर रहा हूँ जीडीआर पर जीडीआर अगर मुझे 80 लाख रुपए चाहिए और प्रोसेसिंग फीस या इनिशियल एक्सपेंसेस है तो मुझे जो जीडीआर है ना वो ज़्यादा रुपए के इश्यू करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ग्रॉस इश्यू निकालना पड़ेगा, जितना रुपया चाहिए उसमें से वन माइनस इश्यू एक्सपेंसेस कर दोगे तो ग्रॉस। अब जब आप जीडीआर इश्यू करोगे तो ये देखोगे कि एक जीडीआर में कितना शेयर्स है और उसको मल्टीप्लाई करोगे एक जीडीआर मतलब इश्यू प्राइस पर शेयर ले लेना और number of shares in one GDR, तो इससे क्या निकलेगा सर, एक जीडीआर का इश्यू प्राइस निकल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद नंबर ऑफ जीडीआर तो निकाल सकते हैं, जो ग्रॉस इश्यू आएगा डिवाइडेड बाय इश्यू प्राइस करोगे तो नंबर ऑफ जीडीआर आ जाएगा। आठ नंबर का क्वेश्चन आ सकता है भाई, और कुछ नहीं है क्वेश्चन। और कॉस्ट ऑफ जीडीआर पूछता है तो D one divided by P zero plus G. बस यहाँ डिविडेंड जो लोगे ना, डिविडेंड वो पर शेयर मत लेना, हालाँकि पर शेयर लोगे तो भी आंसर उतना ही आएगा, पर प्लीज मत लेना, जैसा इंस्टीट्यूट करता वैसे करना। मतलब यार एक जीडीआर में तीन शेयर है, ठीक है, और डी वन है दो रुपए, डी वन मतलब एक शेयर पे, तो टोटल मिलाकर यहाँ डिविडेंड छह रुपए लेना। और सर पी जीरो में, पी जीरो में लेना, जीडीआर इश्यू करने पे कितना पैसा आएगा, तो सर जितना पैसा आएगा ये वाला लिखना है, नहीं इसमें से इश्यू एक्स नेट कितना पैसा आएगा एक्सपेंसेस को काटने के, ठीक है, ठीक है सर। तो ये था हमारा इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अब आगे चलते हैं हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन पे, ठीक है सर। चलो जी, अब बात करते हैं हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन। सिक्योरिटी वैल्यूएशन में अगर मैं कहूँ कि दो टॉपिक है, एक है बॉन्ड और एक है इक्विटी। इक्विटी में कुछ है नहीं है, बॉन्ड में ज़्यादा टाइम लगे, फॉर्मूले भी बड़े सारे डिस्कस करें तो टोटल मिलाकर बॉन्ड वैल्यूएशन को हमने छः पार्ट में बांट के रखा है। तो सिंपल चीज़ें है उसको मैं जल्दी से ले चलूँगा। ओके सर, तो पहला पार्ट में यार बॉन्ड का प्राइस कैसे निकाला जाए, बॉन्ड का प्राइस। तो सिंपल है, बॉन्ड का प्राइस निकालने का जो प्राइस है उसको हम इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं, ठीक है सर। और इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे निकालते हैं? प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट और present value of redeemable value, ठीक है सर। और सर जेट्स और सर जो डिस्काउंटिंग करते हैं वो किससे करते हैं? रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न जो भी होगा उससे हम डिस्काउंटिंग कर लेंगे। सर जेड सी बी का प्राइस कैसे निकालते हैं? जेड सी बी में कूपन नहीं होता तो लास्ट में ही सीधा फेस वैल्यू पर रिडीम्ड होता है, तो present value of redeemable value या present value of face value बोलोगे तो भी चले। अब परपेचुअल बॉन्ड का वैल्यू कैसे निकालते हैं? परपेचुअल पता है आपको, कूपन ही मिलेगा परपेचुअल, तो कूपन को डिवाइडेड बाय कर देना रिक्वायर्ड यील्ड से, तो काम हो जाए। तो बॉन्ड प्राइस निकाल कर ये डिसाइड करना होता है कि अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, वो तो आप अच्छे से जानते हो। उसके बाद सर बॉन्ड यील्ड, यील्ड का मतलब बॉन्ड में पैसा लगाकर बताइए परसेंटेज में हम कितना कमा रहे हैं। तो उसमें दो टाइप का यील्ड होता है, एक करंट यील्ड होता है और एक होता है वाईटीएम। सबसे इंपॉर्टेंट है वाईटीएम। करंट यील्ड से डिसाइड नहीं किया जाता। तो करंट यील्ड का फॉर्मूला क्या है, यहाँ से फॉर्मूला स्टार्ट होता है। करंट यील्ड का सिंपल फॉर्मूला है कि यार अगर हम बॉन्ड में पैसा लगाते तो हमको क्या मिलेगा, कूपन, इंटरेस्ट। तो बस इंटरेस्ट डिवाइडेड बाय बॉन्ड में कितना पैसा लगा रहे हो, current market price into hundred कर दोगे, ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आगे चले, यस। अब सबसे इंपॉर्टेंट है वाईटीएम। वाईटीएम मतलब, वाईटीएम का मतलब है लास्ट तक कितना कमाएँगे। तो इसमें दो तरीके से वाईटीएम निकाल सकते हैं, एक तो है फॉर्मूला मेथड और दूसरा है प्रेजेंट वैल्यू मेथड, ऐसा बोल सकता हूँ। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला सिंपल है, यहाँ लिखना इंटरेस्ट का अमाउंट आरवी माइनस पी, मतलब यह रिडीम्ड कितने में हो रहा, minus price divided by N, और ये एवरेज इंटू हंड्रेड। सर ये फॉर्मूला तो हमारा पहले से भी देखा हुआ है, यस। और दूसरा है आईआरआर मेथड या प्रेजेंट वैल्यू मेथड। तो सर हमें करना कौन सा होगा, ये इंपॉर्टेंट। वैसे तो आपको फॉर्मूला ही लगाना है, फॉर्मूला ही लगाना है, लेकिन क्वेश्चन में प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर अगर दे दिया है, क्वेश्चन के साथ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया हुआ है, तो प्लीज आप प्रेजेंट वैल्यू मेथड यूज करोगे, आईआरआर मेथड यूज करोगे कि पहले 10% से डिस्काउंट, फिर 15% से डिस्काउंट, उस जैसे हम इंटरपोलेशन करते हैं ना वो।
एक शब्द आता है realised YTM. Realised YTM modified IRR के जैसा था, उसमें जो इंटरमीडिएरी जो मिलेगा ना उसको हम री इन्वेस्टमेंट कर देंगे, जो भी री इन्वेस्टमेंट रेट होगा। और फिर देखेंगे यार आज लगाया था और लास्ट में सब जोड़ जाड़ के कितना मिला, उसका आंसर निकालेंगे। ठीक है, हाँ सर याद आ जाएगा। फिर शब्द आए थे एक डर्टी प्राइस और क्लीन प्राइस निकालने। सर डर्टी प्राइस क्या होता है, डर्टी प्राइस क्या होता है, क्लीन प्राइस क्या होता है, प्लीज समझा दोगे क्या? बेटे सुनो ध्यान से। अब मैंने कहा कि यार हर तीन तीन महीने में, हर छः छः महीने में इंटरेस्ट मिल रहा है, छः बारह पंद्रह, और प्राइस यहाँ का निकालना है, प्राइस यहाँ का निकालना है, यहाँ का। तो यहाँ का जो प्राइस निकलेगा ना उसको बोलते हैं डर्टी प्राइस। अच्छा सर, मतलब पहले हम यहाँ तक का प्राइस निकालेंगे और फिर इसको डिस्काउंटिंग करते हैं तो उसको बोलते हैं डर्टी प्राइस। पर इसमें तो यार जुड़ा हुआ है इंटरेस्ट, वो इंटरेस्ट हटा दोगे तो एक्रूड इंटरेस्ट को हटाने से जो आएगा उसको बोलते हैं क्लीन प्राइस। एक ही क्वेश्चन है एमपी लिमिटेड वाला, प्लीज देखकर चले जाना। डर्टी प्राइस मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू और क्लीन प्राइस मतलब जो डर्टी प्राइस निकलेगा उसमें से एक्रूड इंटरेस्ट माइनस। अब आ जाते हैं तो बॉन्ड प्राइस हो गया हमारा, बॉन्ड प्राइस के अलावा बॉन्ड यील्ड हो गया, उसमें वाईटी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं bond risk. Sir bond risk क्या है एक्चुअल, बॉन्ड रिस्क क्या होता था? यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है। हाँ sir, required rate of return बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा। तो यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस कितना गिरेगा, this is bond risk, वही हमको समझना था। तो सर उसमें एक इफेक्टिव ड्यूरेशन था, change in price divided by change in yield. पर इफेक्टिव ड्यूरेशन की बात नहीं करूँगा, बॉन्ड ड्यूरेशन बोलते हैं। हमको क्या आता, हमको आता मकुले ड्यूरेशन। मकुले ड्यूरेशन का फॉर्मूला सर वैसे तो हमको टेबल बना के करना है, यस आपको टेबल ही बनाना है, मैंने फॉर्मूला लिखा पर ये फॉर्मूला है नहीं, ये टेबल को ही इस्तेमाल में लिखा। ड्यूरेशन निकालने का फॉर्मूला सर हम क्या करते थे, पहले हम प्रेजेंट वैल्यू लिखते थे one two three four five, yes जो प्रेजेंट वैल्यू था उसका फिर हम वेट निकालते थे, यस तो उस वेट को मल्टीप्लाई किससे करते थे, ईयर से। फर्स्ट ईयर का वेट जो निकला फर्स्ट ईयर से, सेकंड ईयर का वेट सेकंड ईयर से, और उन सबको जोड़ते थे तो वो आ जाता था ड्यूरेशन पे। फॉर्मूले पे मत जाना, ये मत बोलना कि ये फॉर्मूला लगाएँगे, फॉर्मूला है नहीं, टेबल है, यहाँ टेबल बना नहीं सकता ना इसी में। ओके सर, और एक बार ड्यूरेशन निकल गया तो फिर निकालते थे मॉडिफाइड ड्यूरेशन, और उसका फॉर्मूला था duration divided by one plus Y T M, और इसी को वॉलेटिलिटी भी बोलते, ठीक है। और मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकला मान लो टू, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट या यील्ड एक परसेंट से गिरेगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, ठीक, दो परसेंट से।
सर जेड सी बी का ड्यूरेशन कैसे निकालोगे? जेड सी बी इसमें तो बीच में पैसा मिलता नहीं, सीधा लास्ट में मिलता है, तो उसका तो मैच्योरिटी जो है वही उसका ड्यूरेशन होगा। और सर परपेचुअल बॉन्ड का ड्यूरेशन कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला देख लेना, one plus Y T M divided by Y T M. ठीक है सर। अब इसमें और एक चीज आई थी, वो आई थी कन्वेक्सिटी। कन्वेक्सिटी होता क्या था, मैं आपसे बोल रहा हूँ रेट ऑफ यील्ड के गिरने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ता है, यस, तो दो परसेंट से बढ़ता है, पर एक्चुअल में वो लीनियर नहीं होता, दो परसेंट नहीं, दो परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, उतना कॉन्सेप्ट पे मैं नहीं जा रहा हूँ। अगर मैं क्या वो कह रहा था, यहाँ मैंने कितना निकला था, मैं कह रहा था मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकला टू, तो यील्ड के गिरने से बॉन्ड का प्राइस टू परसेंट से बढ़ेगा, लेकिन वो टू नहीं होता, थोड़ा सा कम ज़्यादा होता। मान लो आ गया टू, एक्चुअल में टू पॉइंट टू फाइव है, तो वो जो डिफरेंस है ना वो पॉइंट टू फाइव, वही है कन्वेक्सिटी, बस वही है मुझे समझाना। ओके, तो कन्वेक्सिटी के लिए सबसे पहले हमको क्या करना होता है, सी स्टार लगा निकालना होता। और सी स्टार कैसे निकालते हैं sir, C star P two minus P one. इसमें याद रखना कि आपको एक हायर रेट पे और एक लोअर रेट पे आपको बॉन्ड का प्राइस निकालना पड़ेगा, जिसको मैं P two minus P one बोल रहा हूँ। और जो रेट दिया उसके हिसाब से बॉन्ड का प्राइस निकालोगे, जिसको बोलते हैं पी जीरो। माइनस टू से क्यों किया, ये सब डेरिवेशन में समझा चुका। और डिवाइडेड बाय, क्योंकि यहाँ मैं पी जीरो लिखा और चेंज इन यील्ड लिखा, और यहाँ टू पी जीरो क्यों लिखा ये भी नहीं समझा सकता, अभी तो याद ही करना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट फॉर्मूला डेरिवेशन पे मैं नहीं जा सकता। तो सर कहना क्या चाहते, कुछ नहीं, यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस पर क्या चेंज होता मैं ये निकालना, मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, यील्ड के चेंज होने से मॉडिफाइड ड्यूरेशन में क्या चेंज होगा। पर खैर फॉर्मूला प्लीज देख लेना, यहाँ बड़ा ज्यादा रेट और पी वन आ जाएगा, मतलब दो प्राइस निकलेगा, यहाँ पी जीरो और यहाँ जो पी जीरो आएगा उसको दो से मल्टीप्लाई कर देना एवरेज के लिए, और फिर चेंज इन यील्ड कर देना। और एक बार सी स्टार निकला तो उसको हम कन्वेक्सिटी निकालेंगे, और कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला ये है, C star into change in yield square into hundred. Sir आपने कॉन्सेप्चुअल समझाया था, वैसे भी कर सकते हो कि कर सकते हो, पर जिनको पता होगा। ठीक है सर, आ जाए, आ सकता है, प्लीज देख के चले जाना। अब बात करते हैं बॉन्ड इम्यूनाइजेशन। बॉन्ड इम्यूनाइजेशन में क्या होता था सर? बॉन्ड इम्यूनाइजेशन में होता क्या था कि यार हम कहते थे यार कि हमको तीन साल बाद पैसों की ज़रूरत है, आज इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो हमारा ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी कितनी है, तीन साल। तो हम एक बॉन्ड में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, हम अलग-अलग बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो हम अलग-अलग बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेंगे और ऐसा करेंगे ताकि वो जो मेरा एसेट का ड्यूरेशन है, इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ मतलब एसेट का ड्यूरेशन और लायबिलिटी के ड्यूरेशन के बराबर हो जाए। वेट का फॉर्मूला लगाते थे, वेट ऑफ ए और वन माइनस, उससे हम काम कर लेंगे। इसको बोलते हैं बॉन्ड इम्यूनाइजेशन।
ओके, फिर सबसे ज्यादा फार्मूला वाला टॉपिक है कन्वर्टिबल बॉन्ड्स। कन्वर्टिबल बॉन्ड्स क्या होता है? की बॉन्ड्स को कन्वर्ट कर सकते हैं शेयर्स में, ठीक है। तो आपसे क्या मांग सकता है? सबसे पहले स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड माँगता है, या फिर स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड को क्या बोल सकते हैं, उसका और एक नाम है इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड। और एक नाम यूज होता है investment value of bond. Please नाम याद रख लेना, इन्वेस्टमेंट वैल्यू बॉन्ड। सर है क्या? कुछ नहीं है। हम ये कहते हैं कि मान लो ये बॉन्ड कन्वर्ट ही नहीं होगा, नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड से मान लो, तो उसका जो रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न है उससे ये मान के चलो कि कन्वर्ट ही नहीं होता तो हमें इंटरेस्ट मिलता और रिडीमेबल वैल्यू होता, उन दोनों का प्रेजेंट वैल्यू निकल, मतलब सर इंट्रिंसिक वैल्यू, यस। दूसरा स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड, या फिर इसको बोलते हैं conversion value of bond. Sir ये क्या होता था कि भाई अगर हम बॉन्ड्स को कन्वर्ट कराएँगे तो हमें शेयर्स मिलेंगे, और शेयर का मार्केट प्राइस क्या है, उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना कि एक बॉन्ड पे कितना शेयर्स मिलेगा और current market price of share, वो जो भी वैल्यू आएगा उसका नाम रहेगा स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड। उसके अलावा प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू माँगता है, मतलब यार स्ट्रेट इंट्रिंसिक वैल्यू से मार्केट प्राइस ज्यादा है तो बताओ कितना ज्यादा है। तो सर कंपैरिजन कभी भी करंट मार्केट प्राइस से करना, तो current market price minus straight value divided by straight value bond. और क्या मांग सकता, premium over conversion value, current market price minus conversion value divided by conversion value होगा। एक कभी-कभी मांग लेता percentage of downside risk. Sir मतलब क्या होता है यार, करंट मार्केट प्राइस जो भी चल रहा है वो तो डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से, अगर बुरा से बुरा हुआ प्राइस गिरा भी तो कितना गिरेगा, इंट्रिंसिक वैल्यू तक गिरेगा, उससे ज्यादा नहीं गिर सकता। तो वही है कि अगर करंट मार्केट प्राइस शेयर का प्राइस गिरने से बॉन्ड का प्राइस भी गिरेगा ना यार, पर वो कभी भी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम हो ही नहीं सकता। Divided by percentage current market price भी लिख सकते हैं, divided by stock value, sorry straight value bond भी लिख सकते हैं। इट मीन्स यहाँ दोनों अलाउ है, टेंशन मतलब। Sir conversion parity price per share, yes ये पूछता है conversion parity price per share. Sir ये क्या होता है? ये होता है यार बॉन्ड का मार्केट प्राइस क्या है, आपको शेयर कितने का पड़ा। मान लो आप बॉन्ड खरीदते और शेयर्स में कन्वर्ट करवाते तो आपको शेयर्स कितने का पड़ा। तो भाई बॉन्ड खरीदेंगे तो बॉन्ड का प्राइस देना पड़ेगा करंट मार्केट प्राइस, और उसको हम शेयर्स कन्वर्ट तो मान लो 20 शेयर्स मिलेंगे तो डिवाइडेड बाय 20 कर दो तो पैरिटी प्राइस निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या पूछ सकता है, फेवरेबल इनकम डिफरेंशियल। सर ये क्या होता है?
अगर हम शेयर्स खरीदते तो हमको क्या मिलता? डिविडेंड। अब, अब समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। सर शेयर का एक्चुअल में प्राइस क्या है? मान लो शेयर का एक्चुअल में प्राइस है बीस रुपये, पर बॉन्ड खरीद के अगर हम शेयर्स में कन्वर्ट कराते तो पैरिटी प्राइस बोलते, और पैरिटी प्राइस कितना पड़ा? पच्चीस। तो सर करंट मार्केट प्राइस है बीस और पैरिटी प्राइस है पच्चीस, तो बॉन्ड खरीद ही क्यों ले रहे हो सर, सीधा शेयर्स ही खरीदो ना। भाई मैं कौन सा कन्वर्ट करवा रहा हूँ? अरे चलो ठीक है सर, इस हिसाब से तो आपको पांच रुपए ज्यादा पड़ रहा है एक एक शेयर पे, बिल्कुल सही, लेकिन शेयर ही खरीदता तो डिविडेंड मिलता, और बॉन्ड्स खरीद रहा हूं तो मुझे क्या मिलेगा? इंटरेस्ट। तो मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि इंटरेस्ट मुझे ज्यादा मिल रहा है, it means interest per share निकाला। सर इंटरेस्ट पर शेयर कैसे आएगा भाई? बॉन्ड पे इंटरेस्ट निकाल लो। मान लो बॉन्ड पर इंटरेस्ट निकाला हमने, जितना भी होगा यार तीस रुपए, और नंबर ऑफ शेयर्स जितने भी है मान लो दस शेयर्स, तो तीन रुपए। बात समझ रहे हो ना? बॉन्ड पर इंटरेस्ट निकला तीस रुपए, मन से लिखा है, और मान लो एक बॉन्ड में दस शेयर में कन्वर्ट, उस हिसाब से एक शेयर पे मुझे तीन तीन रुपए की कमाई हो रही है, पर सिर्फ शेयर्स ही खरीदता तो दो रुपए की कमाई होती है। तो ये जो डिफरेंस है ना, ये एक रुपए बॉन्ड खरीदने की वजह से मुझे एक रुपए का फायदा हो रहा है। इसको बोलते हैं favourable income differential per share. Extra कितना गया है? पांच, और हर साल एक एक रुपए का फायदा है, तो उस हिसाब से ये पांच रुपए रिकवर करने के लिए कितना साल लगेगा? पांच साल। उसको बोलते हैं प्रीमियम पे बैक पीरियड। कितने साल में पैसा रिकवर हो जाएगा। देख के चले जाना, आपकी किस्मत रही तो पता लगा यही क्वेश्चन आ गया। इसके बाद है ऑप्शन एम्बेडेड बॉन्ड। ऐसे ऑप्शन, ऐसे बॉन्ड्स जिसमें ऑप्शन दिया रहेगा, कॉलेबल बॉन्ड्स होता, पुटेबल होता, एक्सटेंडेबल होता, पर वो सब बेकार थियोरेटिकल है। प्लीज क्या देखकर जाना है? बॉन्ड रिफंडिंग देखकर जाना। बॉन्ड रिफंडिंग, बॉन्ड रिफंडिंग में होता क्या है याद करो, वो दो तीन क्वेश्चन प्लीज देख के। उसमें होता क्या था कि ओल्ड बॉन्ड्स पहले से होते थे जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होता था, सपोज बारह परसेंट, ट्वेल्व परसेंट। अब यार नए बॉन्ड्स इश्यू किए जा सकते हैं टेन परसेंट में, तो भाई ओल्ड बॉन्ड वाले को पैसा दो और न्यू बॉन्ड्स इश्यू करो। सर पैसा कहाँ से देंगे? न्यू बॉन्ड्स इश्यू कीजिए, वहां से जो पैसा आएगा उसको पेमेंट कर देना, that's it. तो एनपीवी के हिसाब से डिसीजन लेते हैं बस। डिस्काउंटिंग किससे करना? डिस्काउंटिंग केडी से करना। केडी, केडी कैसे निकालते हैं? I one minus tax. दिया है डिस्काउंटिंग रेट तो ठीक, नहीं दिया तो I one minus tax कर लेना, बस इस बात का ध्यान रखना।
और एक टॉपिक है यील्ड स्ट्रक्चर। सर इसमें इसमें फॉरवर्ड रेट वगैरह निकालना होता, पर वो तो अब सिखाने से रहा, लेकिन बस एक बात याद रखना, कभी भी बॉन्ड का प्रेजेंट वैल्यू निकालना हो तो सर डिस्काउंटिंग करते हैं। डिस्काउंटिंग करने के दो तरीके होते हैं। अगर शब्द लिखा है फॉरवर्ड रेट और पहले साल का रेट है दस परसेंट और दूसरे साल का रेट है बारह परसेंट, तो याद रखना यहाँ होगा one point one zero power one और यहाँ होगा वन पॉइंट वन ज़ीरो और वन पॉइंट इस तरह से। अगर शब्द लिखा फॉरवर्ड रेट तो डिस्काउंटिंग ऐसे होगा। अगर शब्द लिखा यील्ड और दो साल का प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो याद रखना one point one two power one, one point one two power two. बाकी समझाया हूँ डिटेल। तो सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन में क्या स्पेशल था? कुछ नहीं, कन्वर्टिबल बॉन्ड्स जो है उसी में फॉर्मूले, बाकी फॉर्मूले इसी के जैसा और एक इक्विटी वैल्यूएशन है। सर इक्विटी वैल्यूएशन में क्या था आखिर? इक्विटी वैल्यूएशन में दो चीजें, एक value of share, value of share और दूसरा right share. Sir value of shares में क्या होता? कुछ नहीं भाई, एक तो वॉल्टर वाला फॉर्मूला था, वॉल्टर्स वाला, पी जीरो निकालने का फॉर्मूला था, पी जीरो डी डिविडेंड और जो भी पैसा बचाओगे अर्निंग माइनस डिविडेंड उसको इन्वेस्ट करोगे आर पर और डिवाइडेड बाय के होल डिवाइडेड। सर आने के चांसेस नहीं है, ठीक है, मैं पढ़ाता भी नहीं हूँ जनरल। तो सबसे ज़्यादा है डिविडेंड ग्रोथ मॉडल या डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल। ये फॉर्मूला मुझे समझाने की जरूरत नहीं, D one divided by K E minus. इसमें बस देखकर चले जाना, टू स्टेज डिविडेंड डिस्काउंट याद है, जब तक ग्रोथ एबनॉर्मल रहेगी तब तक का प्रेजेंट वैल्यू कर देंगे, और एक टर्मिनल वैल्यू जिस साल परपेचुअल होगी, मान लो पाँच साल बाद परपेचुअल होगी, उसका प्रेजेंट वैल्यू करके दोनों को ऐड कर देते। याद दिला रहा हूँ, राइट शेयर्स निकालते समय एक तो आपको एक्स राइट प्राइस निकालना होता है। सर एक्स राइट प्राइस कैसे निकालते थे? हम ये देखते थे कि नंबर ऑफ शेयर्स पहले कितने थे, सपोज चार लाख, और प्राइस कितना है बीस, प्लस सब्सक्रिप्शन प्राइस क्या है, मान लो सब्सक्रिप्शन प्राइस है सोलह रुपए, और सर जो है कितने शेयर्स इश्यू हो रहे हैं, अच्छा मतलब, मतलब कितने राइट शेयर्स दे रहे हो, मान लो दो लाख शेयर्स और डिवाइडेड बाय चार और दो छह lakh share. Sir weighted average type का है कि यस, उसको बोलते हैं एक्स राइट प्राइस। और फिर वैल्यू ऑफ राइट पूछेगा तो वैल्यू ऑफ राइट का सिंपल फॉर्मूला है कि यार राइट से पहले क्या प्राइस था।
ओके, राइट से पहले क्या प्राइस था और राइट के बाद क्या price, into number of shares. या फिर दूसरा एक और फॉर्मूला एक्स राइट प्राइस निकाला कि यार ये प्राइस हो जाएगा, मतलब सर कितना प्राइस हो जाएगा, मन से बोलो बारह रुपए हो जाएगा, पर वही चीज आपको दस रुपए में मिल गई है तो दो रुपए आ गया वैल्यू ऑफ राइट। ठीक है, तो इसमें कुछ स्पेशल नहीं था। ओके, अब बात करते हैं सिक्योरिटी एनालिसिस। सिक्योरिटी एनालिसिस में दो ही टॉपिक है, अगर मैं कहूँ इसको मैं कभी कहीं कहीं पोर्टफोलियो में भी करवाता हूँ। तो सर सिक्योरिटी एनालिसिस में क्या है, एक तो है भाई exponential moving average. Exponential moving average मतलब ये अनुमान लगाना कि फ्यूचर में क्या हो रहा है, इसके लिए हम एवरेज निकालते हैं। तो सर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज कैसे निकालते हैं? हम कहते हैं कि प्रीवियस एवरेज क्या था, प्रीवियस एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और एक्चुअल में क्या हो गया, उन दोनों का बीच का डिफरेंस और मल्टीप्लाई किससे करते हैं, फैक्टर से। सर हम थोड़ा सा समझा दोगे? थोड़ा सा समझा देता हूँ। मैं कह रहा हूँ यार पास्ट को देखते हुए एवरेज निकला हमारा 22, मन से लिखा 22। सर ये कहाँ से लाया, प्रीवियस दिया रहेगा क्वेश्चन में, या सिंपल मूविंग एवरेज ले ले, यार बाईस रुपया होना चाहिए प्राइस, पर एक्चुअल में हो गया 25, एरर आ गया। तो हम क्या करते हैं, क्लोजिंग प्राइस आने वाला प्राइस होना चाहिए 22 पर हो गया 25, तो 25 माइनस 22 कर देते, यार तीन रुपए और ऐड होना चाहिए एवरेज में। पर हम पूरा तीन ऐड नहीं करते, हम थोड़ा सा चेंज करते हैं और ये फैक्टर दिया रहेगा, जो भी फैक्टर मैं यूज कर रहा हूँ ये दिया रहेगा। और सर नहीं दिया हो तो, तो ऐसे निकालते हैं two N plus one, N का मतलब नंबर ऑफ डेज। इसके बाद आगे चले, efficient market hypothesis. Efficient market hypothesis में क्या होता था सर, इसमें ना हम ये देखते थे कि जो मार्केट है वो एफिशिएंट है कि नहीं, उसका टेस्ट करते थे। इसमें स्ट्रॉन्ग फॉर्म होता था, सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म होता था और वीक फॉर्म होता था। तो वीक फॉर्म टेस्ट करने के लिए आता है, okay, weak form, weak form test करने के लिए आता है। और वीक फॉर्म में क्या आता है, स्पेशली वीक फॉर्म में ये आता है, ये देखने के लिए कि यार देखते ही आपको अनुमान, चार्ट देखते ही अगर आपने बता दिया कि आने वाले दिनों में मार्केट क्या होने वाला है चार्ट्स देखकर, तो आप कहते हैं यार ऐसा मार्केट एफिशिएंट नहीं। अच्छा, वीक फॉर्म ऑफ एफिशिएंट नहीं। और अगर चार्ट देखकर भी आप अनुमान नहीं लगा पा रहे हो कि आगे क्या होना है, तो हम कहेंगे हाँ जी एफिशिएंट मार्केट है, फिर वो सेमी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग बात। तो इसके लिए दो टेस्ट है, एक था रन टेस्ट और एक था ऑटो कोरिलेशन टेस्ट।
सर रन टेस्ट में क्या होता था? रन टेस्ट में प्राइस दिया रहता था और हम ना चेंज देखते थे, प्लस हो रहा है कि माइनस हो रहा है, प्लस हो रहा है कि माइनस हो रहा है। और फिर मैंने आपको कहा कि नंबर ऑफ प्लस भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नंबर ऑफ माइनस भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब, मतलब number of plus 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 और माइनस माइनस, इसको बोलते हैं रन, रन, रन की बात कर रहा हूँ, नंबर ऑफ रन्स। अगर बार बार प्लस हुआ, प्लस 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 प्लस, तो इसको बोलते थे एक रन हो गया। फिर साइन चेंज होता था तो आप बोलते थे ये सेकंड रन है। इस तरह से आप रन निकालते थे। और मैंने कहा रन ना तो ज्यादा कम होना चाहिए ना तो बहुत ज्यादा होना चाहिए, एवरेज होना चाहिए। वजह मैं आपको समझा चुका। तो सर एवरेज रन कैसे निकालते थे? तो एवरेज रन हम इस तरह से निकालते थे, two N one N two, N one का मतलब होता है नंबर ऑफ प्लस और एन टू का मतलब होता है नंबर ऑफ माइनस, और divided by N one plus N two plus one कर देते हैं। ओके, और फिर हम क्या करते थे, अब मान लो यार एवरेज रन आ गया एट, तो सर एवरेज रन एट होना चाहिए। हमने कहा नहीं यार पूरा एट कैसे हो सकता है, थोड़ा सा ऊपर नीचे ले लो। तो हम इसमें क्या करते थे, मान लो प्लस टू ले लिए तो एक अपर लिमिट हो गया, माइनस टू ले लिए तो एक लोअर लिमिट हो गया। तो सर कितना आठ आया एवरेज, उसमें प्लस टू का टू का मतलब डेविएशन। तो सर डेविएशन कैसे निकालते थे? डेविएशन निकालने का बुक में कुछ और फॉर्मूला दिया, अगर आपको वो याद हो जाता तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होता तो ये रन तो निकाला है, तो mu minus one, average minus one, average minus two, N one plus N two minus one, तो ये स्टैंडर्ड डेविएशन निकल। तो उसमें आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम भी चेक करना पड़ता था, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला, और फिर लिमिट निकालते थे ये वाला। पर लिमिट का फॉर्मूला क्या, एवरेज तो लेना ही है, अगर अपर लिमिट लगाना निकालना है तो प्लस, अगर लोअर लिमिट निकालना है तो माइनस। और टी का मतलब क्या बेटे, टी टेबल यूज करके आपको वैल्यू देखना होता है, टी टेबल, और स्टैंडर्ड डेविएशन तो आप निकालोगे, ठीक है। दूसरा ऑटो कोरिलेशन टेस्ट, उसमें मान लो बीस दिनों का पीरियड है तो उसको हम दस दस दिन में बांट देते थे, फिर उसका चेंज निकालते थे दो पीरियड का, और उन दोनों का दो पीरियड का आपस में कोरिलेशन निकालते थे। ना तो पॉजिटिव होना चाहिए ना तो नेगेटिव होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, पॉइंट टू फाइव चलेगा, पॉइंट टू फाइव प्लस माइनस चलता है। अगर जीरो है तो हम कहते हैं ऐसा मार्केट में पता नहीं लगा पा रहे, पहले पीरियड से दूसरे पीरियड का आप लिंक नहीं, रिलेट नहीं कर पा रहे। अगर रिलेट कर पा रहे हो पॉजिटिव, परफेक्ट पॉजिटिव, आप कहोगे एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा, ठीक है। ओके सर, याद आ रहा है, याद आ रहा है। इसके बाद चैप्टर लेते हैं कॉर्पोरेट वैल्यूएशन।
Sir corporate valuation, corporate valuation में टोटल मिलाकर तीन टॉपिक हमको करना था, economic value added, EVA, valuation of firm और गियरिंग ऑफ बीटा। ईवा बिल्कुल सिंपल है, सबसे पहले नोपेट निकालो, ठीक है सर, इसमें कोई समझाने वाली बात है नहीं। नोपेट, नोपेट कैसे निकलेगा? ईबीआईटी में से टैक्स माइनस करोगे तो नोपेट, इंटरेस्ट माइनस नहीं करना, कसम खा लो इंटरेस्ट माइनस नहीं। और सर नोपेट का मतलब, नोपेट का मतलब सारे खर्चे माइनस कर चुके, सिर्फ कैपिटल प्रोवाइडर को हमने पैसे नहीं दिए, तो उनको पैसे देने के बाद भी अगर कुछ बचता है तो उसको बोला जाता है ईवा, ठीक है, ठीक है। दूसरा क्या निकालना था? वैल्यूएशन ऑफ फर्म, फर्म का वैल्यू या कंपनी का वैल्यू निकालना होता था। तो कौन सी अप्रोच ज्यादा काम आती है? हालाँकि बहुत सारी अप्रोच है, चॉप शॉप अप्रोच है, वो भी देखकर चले जाना, पर काम की बात है F C F F approach, free cash flow for the firm. Okay sir, तो सर उसमें क्या होता था? उसमें सबसे पहले हमको एफ सी एफ एफ निकालना होता। वो कैसे निकालते? ईबीआईटी में से टैक्स माइनस करोगे तो नोपेट आएगा। अब मैं कहता हूँ नोपेट के अलावा क्योंकि मर्जर या बिजनेस खरीदते हो तो उसमें हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में से डेप्रिसिएशन एडजस्ट करने के बाद जो बचा वो माइनस कर दो, और चेंज इन वर्किंग कैपिटल, याद रखना ये काम की चीज है, रिवीजन में करवा रखा है, प्लीज इसको ध्यान से करना, वो सब माइनस कर दो, और जो बचा हमने कहा हाँ जी ये पैसा अब हमको मिलेगा। और इसको डिस्काउंटिंग किससे करना sir? Overall cost of K KC से डिस्काउंटिंग करना या केओ से डिस्काउंटिंग करना। याद रखना ये मार्केट वैल्यू वेट होना चाहिए, बुक वैल्यू वेट मत लेना। एक क्वेश्चन भी है इस पे, बुक वैल्यू दिया था और कहता था कि ये मार्केट वैल्यू वेट निकालिए। और वैल्यू ऑफ इक्विटी कैसे निकालते? वैल्यू ऑफ फर्म में से वैल्यू ऑफ डेट माइनस करोगे तो वैल्यू ऑफ इक्विटी निकल जाएगा। एक और टॉपिक है gearing of beta. Gearing of beta में एक एजम्पशन है, और एजम्पशन ये है कि दो सिमिलर फर्म है ना, एक ही, एक ही इंडस्ट्री की फर्म है, तो उसका ओवरऑल बीटा सेम रहेगा, ओवरऑल बीटा या एसेट बीटा सेम रहेगा, ठीक है। इक्विटी बीटा में अंतर आ सकता है, वो डिपेंड करता है डेट इक्विटी के वजह से। तो सबसे फॉर्मूले की बात करो तो ओवरऑल बीटा या एसेट बीटा निकालने का formula, beta of equity E, E plus D, beta of debt D, E plus D. Tax होगा तो डेट में वन माइनस टैक्स कर देना, अगर टैक्स होगा तो जहां जहां भी डेट आएगा वहां वन माइनस टैक्स आ जाएगा। ओके, अगर डेट के बीटा के विषय में कुछ नहीं बोला है तो उसको जीरो एज्यूम।
ठीक है जी। तो मेरे ख्याल से मर्जर का मैं रिवीजन नहीं करवा रहा हूँ, मर्जर में फॉर्मूला है ही नहीं है, पूरा कॉन्सेप्चुअल है यार। किस चीज़ का formula, market cap, number of shares into market price per share, EPS का फॉर्मूला, स्वैप रेशियो का फॉर्मूला, सब कॉमन सेंस वाला है, तो मुझे नहीं लगता कि उसको आप, उसकी जरूरत पड़ेगी आप। ठीक है जी, ठीक है सर, तो हो जाएगा। Thank you so much, bye bye, all the best. Exam अच्छे से देना और जितना समय मिले आप प्लीज़ देख लेना एक बार कुछ। All the best.